ठीक है, अनम्यूट है। तो सबसे पहले हम चलते हैं निफ्टी पर। ठीक है, तो एक चीज हम क्या नोटिस कर रहे हैं, देखो हमेशा हम देखते हैं कि ये छोटी मोटी जो मूव आती हैं इनको हमें नेग्लेक्ट करना ही पड़ता है। मतलब अगर ये टूट के ऊपर जा रहा है तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि अब खत्म हो गया, डेट्स it. एक बार यहाँ पर टच हो गया, टच होने का ऐसा नहीं है, क्योंकि मार्केट क्या है, अनसर्टेन है, कुछ ऐसा फिक्स नहीं होता कि यहाँ से टच होकर या नीचे जाकर वापस ऊपर नहीं जाएगा। तो अभी भी ये लेवल हमारा क्या है, इंटैक्ट है। ऐसा नहीं है कि बार बार तोड़ के या काफी ऐसे नीचे चला गया है या फिर छोड़ चुका है उस लेवल को, तो अभी वहीं पर है। तो इसलिए हमें अभी भी ये हमारे लिए वैलिड लेवल चल रहा है। ठीक है, यानी हम अभी भी बोलेंगे इसको एज अ सपोर्ट पे है या रेसिस्टेंस फेस कर सकता है या सपोर्ट पे उसी लेवल पे है। ठीक है, तो ये लेवल अभी भी वैलिड है, चाहे इसको एज अ रेसिस्टेंस काम करेगा ये, चाहे ये एज अ सपोर्ट काम करेगा। सेकंड थिंग, वॉल्यूम का मुझे नहीं समझ आ रहा कि ये इस तरह से ये वॉल्यूम जो यहाँ पे बढ़ रही है इस लेवल पे आकर और फिर ये नीचे आई और कल फिर एक वॉल्यूम जो बढ़ी है, तो ये किस तरह से हम इसको इंटरप्रेट करें। ठीक है, तो कोई वेट करते हैं। दूसरी चीज, एक चीज मैंने और क्या नोटिस किया, हम हमेशा यहाँ पर जैसे हमने ऐड किया कुछ और ये दो तीन दिन का और ये सडन गैप आता है या फिर एक दो दिन जो भी आती है मूव, तो स्टॉक्स में क्या होता है आपका सडनली एकदम से ऐसा नहीं है कि निफ्टी एक दिन रेड है तो सारे स्टॉक एक दिन रेड हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। कोई रेंज में चला जाएगा, कोई उससे पहले गिर जाएगा, कोई बाद में गिर जाएगा। तो हमें थोड़ा सा कंफर्मेशन नहीं होती कि अभी हमें निकल जाना चाहिए, हम स्टॉप लॉस का वेट करते हैं, राइट। तो जिस दिन ये एकदम से गैप आता है हमें तब पता चलता है कि हमारा स्टॉप लॉस हिट हो गया, हमें बाहर बैठना चाहिए या फिर क्या। तो जो इतनी दिन मूव जो हमने हमारा प्रॉफिट था, इतने दिन की मूव थी, वो सब जीरो हो जाती है और एकदम से हमें फिर निकलना पड़ता है। जो कुछ प्रॉफिट हमारा बनता है वो कहीं ना कहीं पे यहाँ पे इक्वल हो जाता है। ठीक है, तो अब मैंने क्या चीज सोची है कि जो भी मैंने स्टॉक लिया हुआ है, अगर ये एक्चुअल में रिवर्सल है या सपोर्ट के पास है, तो मैं इसके बाद क्या करूंगा, यहाँ बीच में स्टॉक्स स्टॉक्स को बाय नहीं करूंगा, इधर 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 या कहीं पे। ठीक है, मैं बीच में बाय ना करके मैं क्या करूंगा, जो अभी मैं स्टॉक ले रहा हूँ या जो है मेरे पास उन्हीं को राइड करूंगा, चाहे उसमें कोई पांच परसेंट बने चाहे एक परसेंट बने, जिसमें स्टॉप लॉस हिट हो हिट हो जाएगा, उन्हीं को लेकर चलूंगा। और हायर है तो मुझे लगता नहीं अभी बनेगा, हर बार हम ये देख रहे हैं। तो अभी क्या है, ये सपोज यहाँ तक जाके वापस रिवर्स होता है या फिर यहाँ तक जाता है या फिर हो सकता है बिल्कुल मैं एक नेगेटिव बोलता हूँ यहीं से रिवर्स हो जाता है। ठीक है, तीनों केस में क्या है, जो मेरे पास है वही है। अगर ये मार्केट चलती है तो जो मेरा प्रॉफिट बनेगा उसको बीच में ना बाय करके उसी को मैं एग्जिट करूंगा। तो एक इट मीन्स क्या होगा, जो फिफ्टी परसेंट मैं बाहर बैठा हूँ वो बाहर ही रहूंगा। अगर गिरना है मार्केट को सडनली तो मेरा फिफ्टी परसेंट बचेगा। लेकिन मेरे पास क्या होगा, जो अभी मैंने आज बाय किया हुआ है या फिर कल बाय करूंगा एक दो दिन में, वो ही मैं यहाँ तक इसको राइड करूंगा, राइट। नहीं यहाँ पर ऊपर बाय नहीं करूंगा कि ऊपर बाय करूंगा जब गिरेगा तो वो स्टॉप लॉस तो हिट होना ही है। तो उससे बचने के लिए ये चीज मैंने भी एक चीज सोची है। सेकंड थिंग क्या, जब ऊपर जाके एक, एक छोटा सा स्विंग बनता है, फिर ऊपर जाता है, एक हायर हाई बनाता है, या फिर इस लेवल को ब्रेक कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन करता है, या यहाँ एटलीस्ट इसके ऊपर क्लोजिंग दे देता है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि हाँ ये तो इसके ऊपर क्लोजिंग दे रहा है, अब चाहे इसने सडनली एक बार में ऊपर चला गया हो, चाहे ये छोटा सा स्विंग बना के गया हो, या पूरा नीचे आके वापस नेक्स्ट जा रहा है, अभी कुछ नहीं पता। तो सब चीजों के लिए हमें सोच के रखना है, या सोच के नहीं रखना है, या फिर जो होगा उसके अकॉर्डिंग काम करेंगे। तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, और ऐड कर लेंगे, या फिर हमने जो हमारे स्टॉक चल रहे हैं उन्हीं को ही राइड करेंगे, उन्हीं में कुछ ना कुछ ऐड करते चले जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल सोना सॉफ्टवेयर है, ठीक है, इसको यहाँ पर हमने कहीं पे यहाँ, यहाँ पिक किया था इस वाली कैंडल में 630 पे, 628 पे मेरे को याद है, 628 पे मैंने पिक किया था। चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। इस कैंडल में मैंने आई थिंक 50% बुक कर लिया इसको 645.6 पे कर लिया। अब नीचे आया, इस दिन फिर से ऊपर जा रहा था, मुझे लगा था कि स्टॉप लॉस भी अच्छा मिला है और रिवर्सल है, चलता रहा, इसमें कुछ नहीं किया मैंने, इसमें कुछ नहीं किया, इसमें कुछ नहीं किया। आज ये देख रहे हो जो लाइन मैंने ड्रॉ की हुई है, ये यहाँ से ऑल टाइम हाई जो हमारी एक आ, बहुत बड़ा शेक आउट आया था ना, उसको इसने आज जैसे ही क्रॉस किया, ऊपर था यहाँ पर इस कैंडल के जब ऊपर था तो मैंने क्या किया और ऐड कर लिया इसको। तो क्या किया मैंने, यही ऐड किया, ना कि मैं इसकी जगह मैं के के पी I T में नहीं गया, नया ले सकता था, मैं बाय कर सकता था, मेरी लिस्ट में भी आपको दिख जाएगा, ये रहा देखो, ठीक है। तो के पी I T नहीं लिया मैंने कि इसके ऊपर जाएगा या फिर ऐसा कुछ एक स्विंग टाइप बना रहा है और उसको ब्रेक कर रहा है या करेगा, अभी मैंने इसको नहीं लिया, मैंने उसी में ऐड किया। क्यों ऐड किया? क्योंकि अब इसी को राइड करता हूँ क्योंकि ऑलरेडी प्रॉफिट में अगर ये चलती रहती है और जब मार्केट भी अगर मैं जैसे देख रहा हूँ कि 10 20 30 40 50 100 पॉइंट जो भी चलना है यहाँ तक भी चलेगा, तो एटलीस्ट इसके अंदर एक अच्छा मूव आ जाता है, या फिर साइडवेज चल चल के ये ऊपर जाती है तो मैं इसको ही राइड करूंगा, और जब गिरेगा तो मैं इससे ही एग्जिट कर लूंगा, तो मेरे को नई ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। अगर ये हायर हाई बनाता है फिर मैं क्या होगा, एक ओपन माइंड हो जाएगा कि हाँ अब आप क्या कर सकते हो, शॉर्ट टर्म ट्रेड करनी है, पोजिशनल करनी है, स्विंग करनी है, सब आपके पास ओपन है कि आपका ट्रेंड फिर से अपसाइड में चला गया। अब आपको जो नया स्टॉक लेना है, किसी में 5% देखना है, या फिर एकदम लगता है कि एक ही दिन में इसने तो 20% दे दिया, निकल जाओ, नया कुछ मिल जाएगा। क्यों मिल जाएगा? अब आपके पास क्या है, आपके पास थोड़ी वैरायटी ओपन हो जाएंगी कि आपको ऐसा डर के नहीं रहना कि अभी तो फिर से लिया फिर स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, ऐसा नहीं है, राइट। तो इस चीज के लिए हमें एक बेनिफिट मिल जाएगा। एक ये तो हो गया निफ्टी का। तो इसमें कोई डाउट, किसी को कोई क्वेश्चन अभी? मैं एक बार फिर भी आ, सबको कर देता हूँ अनम्यूट, बट मैं अभी भी स्टॉक्स के बारे में बात कर लेता हूँ, देन फिर आप क्वेश्चंस पूछ लेना। इन केस अगर हमें एंड करना होगा तो हम एंड भी कर सकते हैं आराम से, अगर किसी को क्वेश्चन नहीं होगा तो, ठीक है। तो ये चीज हो गई, आपको निफ्टी का बिल्कुल क्लियर हो गया, निफ्टी में हमें कैसे करना है काम। अभी हमारा लेवल एक्टिव है और हमें आगे देखना है कि ये किस तरह से मूव करता है, उसी के अकॉर्डिंग। तो मैंने यही सोचा अभी कि लास्ट टाइम भी यार मेरे को यहाँ फंस गया था मैं कि कुछ स्टॉक मैंने ये बाय किए और सोचा था कि अब ये ब्रेक करेगा, 61.8 के ऊपर था यहाँ पर और अब करेगा, लेकिन जैसे बाय किया तो वो हिट हो गए। तो।
तो जो मेरा प्रॉफिट चल रहा था वो तो जीरो हो गया, जीरो नहीं मतलब मैं तो जस्ट अब मतलब बैलेंस हो गया, नल एंड वॉइड हो गया, ऐसा जीरो एग्जैक्ट जीरो तो कुछ नहीं होता। तो अब यहाँ पे भी ऊपर जाएगा तो मैं ऐसा बाय ना करके इसको राइड करूंगा और बैठूंगा आराम से, शांति से काम करूंगा। हर एक बार मैंने मिस्टेक की, दो बार मिस्टेक की, तीन बार मिस्टेक की, चार बार नहीं करूंगा। मतलब एक बार हाई, हायर हाई नहीं बनाया, दूसरी बार हायर हाई नहीं बनाया, तीसरी बार हायर हाई नहीं बनाया, चौथी बार भी जब, अब मैं क्या करूंगा, इस बार शायद वो शायद बना ही दे, मतलब मैं सोच रहा हूँ कि नहीं बनाएगा, मैं वो इस बार बना ही दे तो अच्छा है मेरे लिए, मैं तो कैश ट्रेडर हूँ, ऊपर के लिए मेरे लिए बेनिफिट ही होगा। बट मैं कंफर्मेशन के बाद ही इस बार अच्छे से जो ट्रेड होता है ना, एक पूरा फुल फ्लेज ट्रेड, वो इसके बाद ही करेंगे, ना कि सिक्सटीन वन पॉइंट एट के हिसाब से करेंगे। ठीक है, कोई नहीं, नेक्स्ट चलते हैं। मैं चलता हूँ अपनी लिस्ट पे, ये ब्लू लिस्ट जो थर्टी सेवन स्टॉक्स की है। ठीक है, इसको इस तरह से मैं कर लेता हूँ ताकि मेरे को क्या पता चले जो बिल्कुल गिर ही रहा है, वैसे गिर नहीं रहा कुछ ऐसा कुछ इसमें से जो बिल्कुल गिर ही रहा है या फिर आज चल नहीं रहा, तो उसके लिए एटलीस्ट मैं वेट कर सकता हूँ। तो इसलिए मैं इसको क्या कर लेता हूँ, इस तरह से एडजस्ट कर लेता हूँ। अब ये लिस्ट में क्यों है ये मैं आपको बता देता हूँ। ये आज चल गया, अब चल गया तो ठीक है, लिस्ट में तो था पहले से ही, लेकिन इस दिन मैं, कल मैं जैसे बाहर था तो मैं इस दिन लेना था, मुझे ले नहीं पाया था मैं आज कोई, और इसको क्यों रखा फिर मैंने, अगर मैं ले नहीं पाया या फिर ये चला गया, इसको रखा था रीटेस्ट के लिए कि ये जरूरी नहीं है इस तरह की मार्केट में कि आपको बीस बीस तीस तीस परसेंट की कैंडल मिल जाए, और मिल गई तो हमने लास्ट टाइम जैसे बात की थी हम छोड़ देते हैं। लाइक मेरे को अगर ये कैंडल यहाँ मिल रही थी, अब तो ये रिजेक्शन आ गई है, लेकिन मान लो ये कैंडल यहाँ थी थ्री सेवेंटी वन पे, तो क्या मुझे एंट्री करनी चाहिए? नहीं करनी चाहिए। मुझे क्या करना चाहिए, या तो रेंज बने यहीं पर, या फिर एक छोटा स्विंग बने, या फिर रिटेस्ट पूरा करे, एक शेकआउट दे दे पूरा कि सडनली एक बड़ी कैंडल आ जाए कल और फिर यहाँ धीरे धीरे चल के फिर ऊपर जाए। कुछ नहीं आता इनमें से, छोड़ दो। मतलब आपने अपने तरीके देख लिए कि मेरे को ये तरीके से ही बाय करना है कि एक छोटा सा रेंज बनाए तो स्टॉप लॉस मिल जाएगा फिर ऊपर जाए, या फिर ये ऐसे नीचे गिरे फिर एक स्टॉप लॉस मिल जाए, या पूरा गिर जाए एकदम सडनली, वॉल्यूम हम देखेंगे उस टाइम पे किस तरह की कैंडल बनी है और फिर वापस रिवर्स हो। ठीक है, तो उस तरह से जब ये ऐसे कुछ बनाएगा तब हम बाय करेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। और जरूरी नहीं है कि आपको यहीं पे ब्रेकआउट पे बाय करना है, आपने थोड़ा ऊपर कर लिया तो भाई क्या होगा क्या नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होता। क्योंकि मैं एक बार दिखाता हूँ, मेरी करंट लिस्ट में कुछ ऐसे स्टॉक्स भी हैं, हाँ, जो कि ये ऑल टाइम हाई ये ब्रेक हुआ था। देखो यहाँ पर जरूरी नहीं है कि आपने बिल्कुल यहाँ पर ये बाय नहीं किया तो ये ऐसा रिटेस्ट आ सकता है, हार्ड रिटेस्ट भी आ सकता है ना। देखो आपको इस टाइम पे लगा हुआ कितनी अच्छी कैंडल्स बन रही है, यहाँ पे बाय क्यों नहीं किया विद वॉल्यूम, लेकिन हार्ड रिटेस्ट आएगा, नहीं आएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हमने क्या किया, वेट किया, फिर उसके बाद फिर से मौका दिया, उसके बाद फिर मौका दिया, तो मौके तो मिलेंगे अगर उसको चलना है, नहीं चलना तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। आपको क्या करना होगा, स्टॉप लॉस पे एग्जिट ही करना होगा, तो कोई उसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें हमें इसलिए लिस्ट में रखा है कि रिटेस्ट के लिए अभी बाय नहीं होगा, मैं नहीं करूंगा इसको बाय। ठीक है, सोनाट आपको पता ही है कि बाय है और नया बाय भी आज बन रहा था, तो ये लिस्ट में था मेरे ऑलरेडी, लेकिन मेरे पास तो था, बट इसको लिस्ट से हटाऊंगा तो नहीं क्योंकि मुझे तो देखना है इसको आगे और क्या हो रहा है इसमें। तो जब ये इसको ब्रेक कर रहा था तो बाय बन रहा था, स्टॉप लॉस बहुत प्रॉपर वही था जो इस कैंडल पे स्टार्टिंग में यहाँ पर जब गिरा था तब भी स्टॉप लॉस इसका लो था ये, और इस पॉइंट पे भी यही लो स्टॉप लॉस था और इस कैंडल का जब ये तोड़ रहा था तब भी ये स्टॉप लॉस था। अब आप थोड़ा कर सकते हो कि भाई इतना चल गया है, मैं अपना प्रॉफिट भी नहीं जाने देता, तो चलो मैं अपनी जो लास्ट डोजी टाइप बनी थी कैंडल उसका लो ले लेता हूँ और सेफ साइड में ये ले लेते हैं, क्योंकि ये भी एक मदर कैंडल की तरह काम किया ना। मैं थोड़ा मार्क करके दिखाता हूँ आपको, ये भी एक मदर कैंडल की तरह काम किया ना कि ये और ये, तो जस्ट एक अपना थोड़ा और सेफ साइड रखने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसका लो भी ले सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद अब ये चल गया, अब नीचे गिरता है तो आपको एटलीस्ट ये कि बताया कि इसके भी नीचे आ गया वापस तो कोई फायदा नहीं है, रख के भी अपना प्रॉफिट बुक कर लो, नहीं तो चलने दो। तो इस तरह से आज की ये अच्छी ट्रेड थी। ऑयल पे चलते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आप देखोगे ये क्यों था, अब देखो इसमें मैंने लिस्ट में थर्टी सेवन है, अब थर्टी सेवन में से क्या मैं थर्टी सेवन बाय कर सकता हूँ या फिर मैं आपको पोस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि इतने सारे अगर मैं पोस्ट करूंगा तो फिर तो मेरे को ये होगा कि मैंने बस पोस्ट करना था, कुछ उससे एक्चुअली में मेरा कोई analysis नहीं है, कुछ मैंने खुद से बाय नहीं किया, बस मैं पोस्ट कर रहा हूँ। तो ये मैं आपको पोस्ट कर सकता था लाइव मार्केट में, लेकिन मैंने नहीं किया क्योंकि अभी इसमें एक तो ये चीज मैंने क्या देखी, बहुत टाइम से ये साइडवेज है, ठीक है, ये साइडवेज है, ऐसा कुछ इसका कोई ट्रेंड ऐसा चल नहीं रहा है रहा है। दूसरा जो देखोगे, ये देखो मारुबोजू कैंडल बनी थी, इसलिए मैंने इसका हाई ना लेके इसको लिया था। जब हाई ना लेके मैंने क्या देखा है, इसको लिया कि एटलीस्ट सेफ साइड में ये लेवल रहेगा। आपको लग रहा होगा कि ये क्यों नहीं लिया, विक्स को हमने क्यों छोड़ा, ऐसा विक को नहीं छोड़ा, वीकली कैंडल के अकॉर्डिंग मैंने इसको लिया है। तो इस वजह से काफी पास था तो मैंने इसको अभी पोस्ट नहीं किया और लेने लिया भी नहीं, ठीक है। तो बट लिस्ट में रखा है, लिस्ट में रखने का मतलब क्या है, इसको जब यहाँ रखा है तो कल को ये बड़ी कैंडल बनती है, एक रिजेक्शन देने के बाद फिर वापस जा रहा होगा तो मेरे लिए बाय बनेगा। मैं कई कई हफ्ते, एक एक दो दो हफ्ते तक उनको analysis करता हूँ, उनका उनको ट्रैक करता हूँ, जहां पे मुझे लगता है कि अब मेरे लिए ये अच्छा है उस टाइम पे मैं एंट्री कर लेता हूँ। कई बार वो भी बेकार होता है, तो मैंने जैसे मैं हमेशा बोला है, कई बार जो जिस तरह से मैं एंट्री करता हूँ मैं हमेशा उस चीज को सिक्सटी परसेंट ही एक्यूरेसी मानता हूँ, उसके ऊपर जो भी आएगा वो अपने आप आ रहा है, ठीक है। अगेन एच एल, एच एल का रखने का क्या फायदा था, क्योंकि जितने भी पीएससी है उसमें कहीं ना कहीं आपको अच्छा कुछ ना कुछ मूव दिख रहा था, चाहे ऑयल ले लो, चाहे आप, आ, आपका बेल देख लो, भेल देख लो, पीएफसी देख लो, सब में कुछ ना कुछ आपका दिख रहा था। तो एच एल भी मैंने रखा, बेल भी सेम मूव थी, लेकिन इसमें एक रखने का क्या तरीका था कि ये इतनी बड़ी कैंडल आई जिसने लास्ट वॉल्यूम को इतनी बड़ी, जो मदर कैंडल देखो कितनी है, मदर कैंडल भी नहीं बोलूंगा इसको, तो कुछ और ही है, ये बनी और इसका लो कभी ब्रेक नहीं हुआ, चली चली चली। ये एक फेक मूव होती है, इस मूव में हमेशा बहुत लोग फंसते हैं, तो इसमें बाय करने का कुछ नहीं बनता, मैंने भी नहीं किया, ठीक है। ये क्या बन गया आपका हेड एंड शोल्डर बन गया, लेकिन इस कैंडल ने क्या किया, उस हेड एंड शोल्डर को ब्रेक किया और इतनी बड़ी मूव दिखाई।
और इतनी बड़ी कैंडल के बाद ये छोटा सा ये डाउनफॉल आना मतलब बनता है, तो इसलिए हम, हम क्या करते हैं मोस्टली इनको इग्नोर करते हैं। जब इतनी बड़ी कैंडल बनती है तो उसके ऊपर टॉप पे बाय करने का कोई मतलब नहीं बनता। नेक्स्ट डे कैंडल बनी विद वॉल्यूम, कोई ऐसी खास कैंडल नहीं आई, आया आया, आज फिर से ऊपर गया। लेकिन यहाँ पे अब दो चीजें मेरे देखने के लिए कि एक ये स्विंग हाई था, एक ये रिजेक्शन थी, पता नहीं अब इसके ऊपर जाएगा, फिर उसके बाद ये एक रेजिस्टेंस है। तो अगेन क्या है, ये लिस्ट में है, अच्छा स्टॉक है। अगर कोई मुझसे पूछता है कि एचएल है कैसा है क्या नहीं, तो अच्छा है, लेकिन 37 में से मुझे समझ लो 3 बाय करने हैं, 4 बाय करने हैं, चलो 7 मान लो, 7 बाय करने हैं, तो इससे अच्छा मैं किसी और को देखूँगा पहले। क्यों? एक रेजिस्टेंस इधर बन रही है, एक रेजिस्टेंस इधर बन रही है, तो बेटर है कि अभी एक बार वेट कर लो। कुछ ऐसा मुझे दिख गया कि हाँ इसमें तो सब कुछ अच्छा चल रहा है और कुछ रेंज बनाई है या फिर कुछ इसने ऐसा कुछ अच्छा दिखाया जो कि मेरे ऑब्जर्वेशन में आया हुआ है पहले भी और वो अच्छा बना, यानी फॉर एग्जांपल इसी से अगर एक बार दोबारा ऐसे जाके ऊपर तोड़ रहा होगा इस रेंज को यहाँ से, तो बाय करेंगे। इस तरह से मैं इसको वेट करूँगा, लेकिन देखना तो पड़ेगा, लिस्ट में नहीं रखूँगा तो ये मेरा कभी कवर होगा नहीं, यानी स्किप हो जाएगा। जिस दिन मेरे को दिखेगा किसी दिन दो तीन हजार पे दिखेगा तो मुझे क्या फायदा, इसलिए लिस्ट में रखना चाहिए क्योंकि सब कुछ सही है इसमें, बस रेसिस्टेंस है यहाँ पर, इसलिए वेट कर रहे हैं। हाँ, और एक चीज और, जैसे ये रेजिस्टेंस दिख रही है तो क्या होता है मेरे साथ, अभी मैंने देख लिया सब कुछ, ये रेजिस्टेंस है, यहाँ पर आ गया, फिर इसको काम कर रहा है तो मुझे समझ आ गया कि हाँ इसी वाले लेवल को रिस्पेक्ट कर रहा है, फिर कप एंड हैंडल टाइप का बना दिया, इधर गया और इधर, तो मैं कहीं ना कहीं, चाहे वो महीने हफ्ते दो हफ्ते, कहीं पे भी मुझे ट्रेड मिल जाती है, इनमें मिल जाती है, तो मैं रखता हूँ। सेकंड क्या है, वहाँ से रिवर्स होके इसको भी तोड़ दिया लो को, तो खत्म, फिर हटा देते हैं, फिर रिफ्रेश कर देते हैं हम अपनी वीबीएल। अब वीबीएल देखोगे आप, सबसे ये बड़ी कैंडल बनी थी 61.8 के ऊपर, ये एक दो तीसरा इसने मूव बनाया है। इसको आज ना लेने का एक रीजन और दिखा देता हूं मैं आपको। सेलेक्ट करने का ऑप्शन तो समझ आ गया होगा रीजन क्या है, ठीक है। ये ऊपर गया 61.8 के ऊपर गया था, सडन डाउन आया, छोटी सी रेंज बनाई, फिर ऊपर गया रिजेक्शन, फिर छोटा सा स्विंग, और आज फिर क्लोजिंग भी अच्छी है। ना लेने का रीजन ये था कि मैं इसको देख रहा था लेने के लिए, लेकिन अगर मैं देखता हूँ कि 15 मिनट की जो ये कैंडल बनी थी, अच्छा नीचे आया है, यहाँ पर मैंने कहीं देखा था दोपहर में 12:45 के आसपास, या यहाँ पर मतलब 12 बजे के आसपास मान लो, 12 बजे के आसपास मैं इसको देख रहा था। ना लेने का रीजन क्या था, सुबह सुबह वाली जो कैंडल थी वो इतनी बड़ी बन गई थी, उसके बाद ये क्या हो रहा है, अपना वॉलेटिलिटी यहाँ पे कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है। तो अब इसके बाद ऑप्शन क्या आता है, या तो एकदम बड़ी एक और मूव आ जाए या नीचे आ जाए, तो फंसना क्यों है अपने आप को। और जो बड़ी मूव तो आई चुकी है, तो उसके बाद जब चांसेस कम है कि सुबह सुबह ही 15 मिनट की कैंडल है ना, 15 मिनट की कैंडल पे ये सब इतनी बन गई थी और ये इस तरह से बन रहा था, तो मुझे समझ नहीं आ रहा था कि अब ये किस तरफ जाएगा। अब ऐसा तो नहीं बोल सकता मैं कि हाँ मुझे पता ही था कि नीचे आएगा, तो मैंने इसको बाय नहीं किया। मैं टॉप पे देख रहा था 1350 ना, तेरह सौ forty eight, forty five, forty nine के आसपास मैं बार बार देख रहा था इसको कि क्या होगा। लेकिन मैंने ये देखा कि इतनी बड़ी मूव के बाद ये छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्शन आ रहे हैं, तो यहाँ पर अभी कोई इंट्राडे वाले भी तो बेच के भाग सकते हैं आराम से। अब फंसने का मतलब फंसने का मौका है। जैसे आपने देखा ना कई कैंडल्स पूरी हाफ हाफ रिजेक्ट हो जाती हैं, जैसे हमने अभी देखा कि इसमें त्रिवेणी में देखा आधी कैंडल पूरी रिजेक्ट हो गई थी, ये देखो। तो इस तरह की रिजेक्शंस आराम से आ सकती हैं, ये आपको देख के पता चल जाना चाहिए या फिर इतना थोड़ा हो जाता है ये एक्सपीरियंस में, ठीक है। तो इस इस वजह से मैंने इसमें एंट्री नहीं की, लेकिन मैंने इसको लिस्ट में रखा। और आप देखोगे आ, शायद मैंने इसका अलर्ट भी लगा लिया था, आई थिंक सो, VBL नहीं लगाया, मतलब ठीक है, VBL का मैं कोई ध्यान नहीं, किसी का तो लगाया था मैंने, PFC का लगाया था, वो तो मैंने पहले ही बाय कर लिया था, तो इसका मैंने अलर्ट भी नहीं लगाया। वैसे मैं देख रहा था, मैंने कहा छोड़ो इसकी क्लोजिंग देखते हैं कैसी होगी, तो इस रीजन से तो आपको समझ आ गया। इस तरह से लाइव मार्केट में भी देखना होता है, ये नहीं ग्रीन कैंडल बनी है बाय, इसके ऊपर जा रही है बाय, इसको भी ऊपर कर लिया बाय, नहीं, बहुत चीजें वो लाइव मार्केट में इतना ना पाँच दस दस बीस बीस सेकंड लेने होते हैं, वो प्रैक्टिस के ऊपर होता है, दस बीस सेकंड जिसमें नहीं जाना, पंद्रह मिनट पे जाने का कोई मतलब नहीं था, लेकिन हिल नहीं रहा, बहुत देर हो गई, उस, उस लेवल को क्रॉस नहीं कर रहा। क्यों नहीं कर रहा? जब मैं गया पंद्रह मिनट पे तो मैंने देखा सारा क्या क्या चल रहा है, तो मैंने देखा क्लोजिंग होनी जरूरी है, वेट करते हैं, ठीक है। इसमें कुछ नहीं है कि मैंने कुछ कुछ स्पेशल इसका कुछ analysis किया हो, सिंपल है कि ऑल टाइम हाई जा रहा है और कुछ नहीं, कि पूरा आप देखोगे अपना सेक्टर है, अगर हमारा जो मेटल सेक्टर है, ये मेटल सेक्टर है कि आपका डाउन, और आज रिजेक्शन मतलब कुछ दिखा रहा था ये अब अपसाइड में, जो कि आज तो हर सेक्टर दिखा रहा है, तो क्या हर सेक्टर दिखा रहा है तो मैं आज सारे के सारे लिस्ट में रख लूं? नहीं, तो देखेंगे हम, ये पूरा डाउन है, ये थोड़ा सा अप हुआ है, कोई ऐसा पर्टिकुलर ऐसा कुछ वो नहीं है कि स्विंग तोड़ा या कुछ तोड़ा, तो इसमें ऐसा कुछ खास नहीं है। देखो किसी में को भी मैंने सिलेक्ट नहीं किया, लेकिन इसको क्यों कर रहा हूँ, इसको क्यों लिस्ट में रख रहा हूँ, ऑल टाइम हाई, लास्ट कोई फॉल नहीं इसमें, और जो प्रीवियस ट्रेंड लाइन आ रही है उसको भी क्रॉस कर रहा है। और ये थोड़ा सा ना रिस्की एरिया होता है, ये छोटी छोटी कैंडल्स आती है ना, इसके बाद सडन फॉल बहुत कॉमन होता है, लेकिन अभी ऊपर जा रहा है तो अभी ये रिस्की है, इसमें आप एंट्री ना करके मैंने क्या किया, इसको देख रहा हूं मैं बाय करने के लिए, क्यों, ऑल्दो देखो कितना नीचे है, लेकिन क्या होता है सेटअप भी आपको कई बार बनना पड़ता है। ये सेटअप क्या है, सिर्फ कुछ नहीं है, चल रहा है चल रहा है चल रहा है, ऑल टाइम हाई चल रहा है, पता नहीं किस टाइम पे वो छोटी छोटी कैंडल के बाद जो किसी को बाय सेल बाय सेल कर रहा है, क्या कर रहा है, और वो बड़ी कैंडल है। लेकिन इसमें हमने क्या देखा, ये आया ऊपर गया नीचे आया, सेम लेवल पे गया रुका, प्लस जहां से आपका गैप हुआ था उसको एज अ, मैंने बताया ना गैप को हम कैसे काम करते हैं, गैप फिल होगा, ऐसा नहीं होता कुछ भी कि यहाँ पे गैप फिल हुआ है तो यहाँ पे स्टॉक जब होगा आपने बोला कि हाँ मैं नहीं बाय करूंगा क्योंकि यहाँ तो आएगा, वो आ गया, इसका मतलब ये नहीं है कि गैप फिल करने आया है, gap as a support and resistance की तरह ही एक्ट कर रहा है। अगर उसको रेस्पेक्ट कर रहा है तो इट मीन्स उसको आप एज अ स्टॉप लॉस लेकर काम कर सकते हो। ऊपर गया, यहाँ गया, फिर सेम उसी लेवल पे आया, छोटी छोटी आपकी डोजी टाइप कैंडल बनाई, फिर ऊपर गया। अब इसमें हमें क्या देखना है, क्या ये इस पाएगा, एटलीस्ट इस, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर इस स्विंग तक तो जाए, उसके बाद इसमें पॉजिटिव हो जाएगा, फिर उसके बाद हम इसको बाय के लिए देखेंगे। प्लस सिक्सटी वन सेकंड अटेम्प्ट और ये थर्ड अटेम्प्ट होगा, तो चांसेस है कि ये मेरे लिए पॉजिटिव होगा। तो अभी तो कुछ नहीं है, बट लिस्ट में कब रखना उसको रोज देखेंगे कैसे है, क्योंकि मुझे अब क्या करना है, मैं कहीं भी हूँ कैसे भी हूँ, सिर्फ मुझे आके तीस स्टॉक्स देखने हैं और खत्म काम। मुझे कुछ नहीं देखना, मुझे आना है तीस स्टॉक्स में देखना है किसमें मूव मिल रही है। मान लो इसमें जिस टाइम मैं देख रहा हूँ यहाँ पर है वो कैंडल बीस तीस चालीस पचास परसेंट की कैंडल चल गई, पंद्रह परसेंट की यहाँ से कैंडल आ गई, और मैंने देखा छोड़ो इसको, बाकी किस तीस में से कोई एक, एक तो मेरे को अच्छा उस टाइम पे मिलेगा बाय, उस एक को ही बाय कर लेंगे, क्योंकि हमें ज्यादा बाय करना ही नहीं है, ठीक है। और मैं जस्ट ऐसे ही दिखा देता हूँ आपको और क्यों नहीं मैंने लिए, तो आप देखोगे सब कोई भी हाई के पास नहीं है, कोई भी सब नीचे जा रहे हैं, ठीक है। एक ये जेएसएल अच्छा है, लेकिन अगेन इसमें देखो कोई वो नहीं बन रहा ना सेटअप, जैसे अभी आपको सेल में सेटअप दिखाया, इसमें सेटअप नहीं है, ऊपर जा रहा है तो ऊपर जा रहा है बस, इसलिए तो नहीं ले सकते। कुछ रेंज बना दे जैसे अभी बनाई है इसने, या फिर कुछ तोड़ रहा है, या फिर थोड़ी सी बड़ी रेंज बनाए तो ज्यादा बेटर रहता है। बेकार नहीं है, अगेन बेकार नहीं है, लेकिन मैंने क्या बोला कि थर्टी सेवन में से सिर्फ थ्री या फोर लेने हैं, तो हमें उस थ्री फोर को ढूंढ के निकालना। अब चलते हैं फार, वहीं चलते हैं अपनी लिस्ट में। सेल हो गया, पीएफसी है, पीएफसी क्यों बाय किया ये देखो, सब कुछ ऑल टाइम हाई है, कोई दिक्कत नहीं है। प्लस अब इसमें क्या हम ऐड करेंगे, इस, इसको लेने का रीजन क्यों था कि हमने यहाँ पे एग्जैक्ट इस पॉइंट पे मैंने ये वाली जो लाइन है 61.8 के यहाँ पे बिल्कुल बाय कर लिया, क्यों, ऐसा क्या था? तो इसमें दो रीजन है, एक तो पीएफसी, इसमें सब कुछ आपको कंबाइन करना पड़ेगा, ऐसा 61.8 तो आपको बहुत सारे मिल रहे हैं, लेकिन इसमें क्या कंबाइन किया, पीएससी है ये, पीएफसी कौन सा है, पीएससी। पीएससी में क्या हो रही है, मूवमेंट्स आ रही है, इसका मतलब फर्स्ट सिलेक्शन ठीक है ये। सेकंड ऊपर जा रहा है, कितना है, अप ट्रेंड में, ठीक है, डाउन साइड में आया, अप साइड में जा रहा है, कितना, 61.8 पे। सेकंड हमारा जो ये बना है, क्या बना, हायर हाई बना रहा है, यानी एक नीचे गिरा ऊपर गया, ये देखो कितनी अच्छी कैंडल बनी रिजेक्शन के साथ, पॉजिटिव ऊपर गया। फिर क्या बना, एक पॉजिटिव, देख रहे हो, उसके साथ ही मैंने लाइन ड्रॉ करके बाय कर लिया। क्यों, अगर ये भी टूटेगा तो ये लोअर लो बन जाएगा, अभी के लिए क्या हायर हाई छोटे छोटे बना रहा है, रेंज बनाएगा, जो भी बनाएगा आगे तो पता नहीं, और ये आगे चल सकता है, तो झट से बाय करना बनता था। तो सिर्फ ये नहीं कि स्टॉक, स्टॉक के साथ सेक्टर को भी देखा, सेक्टर के साथ मार्केट में क्या बिहेव चल रहा है अभी, वो सब भी देखना होगा। पीएफसी पे है, इसको थोड़ा यहाँ रोक कर एक बार वापस नीचे जाता हूँ, ठीक है। तो इसलिए ये लिस्ट विस्ट सब तैयार रखनी पड़ती है आपको, ऐसा नहीं है। अब इसमें जाता हूँ सेक्टर में, तो ये देखो कल भी ये अच्छा सेक्टर था, ऐसा नहीं सिर्फ आज ही था, कल भी इसमें ऐसा कुछ गिरा नहीं, कल मीन्स I mean कि अभी रिसेंटली कुछ गिरा नहीं है कुछ खास, ठीक है। ओएनजीसी में देखो ये रेंज तोड़ी इसने इतनी बड़ी, यहाँ से ऊपर जा रहा है, यहाँ पर रुका हुआ है। एच एल बता दिया मैंने, ओ एल हमने बात कर ली, गेल अभी बात करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर दिख रहे थे कि सब स्टॉक्स, ये देखो ये भी अच्छा है, मैंने रखा नहीं है लिस्ट में क्योंकि काफी इसमें कंफ्यूजन है कि इस first second resistance third resistance fourth resistance, तो ऐसी कंफ्यूजन के बेटर है कि मैं किसी ऐसे में जाऊं जिसमें कंफ्यूजन ना हो।
ठीक है, ये देखो ये रेंज बना रहा है, तोड़कर ऊपर बैठा है। तो इस तरह से सब पता चल रहा था कि पीएससी में अगर आपने जा रहे हो तो प्रोबेबिलिटी जो आपकी फेलियर की प्रोबेबिलिटी है वो 50% तो आपकी रिड्यूस हो जाएगी। ठीक है, चाहे आप भेल देख लो, कोई भी देख लो, सब में आज की कैंडल नहीं बोल रहा मैं, सिर्फ देखो आज की कैंडल छोड़ के बाकी और भी कैंडल देख लो। ये देखो ये रेंज कौन कर नहीं देखा मैंने, नीचे ही है, I R C T C नहीं देखा था मैंने, नीचे ही है। ठीक है, तो इनको देखने की जरूरत भी नहीं है, जो मैंने बताया उन सबको आप देख सकते हो, कोई भी वीकनेस नहीं है। आज की कैंडल छोड़ दो तब भी मैं कह रहा हूँ वीकनेस नहीं है, किसी में भी आज की कैंडल छोड़ दो कोई वीकनेस नहीं है। ठीक है, सॉरी, ठीक है, गेल कोई वीकनेस नहीं है, इस कैंडल को छोड़ दोगे तो भी। ठीक है, तो इस तरह से हमें क्या है कंबाइन करना पड़ता है, ये चीजें आपको लाइव मार्केट में करना पड़ता है, कोई ऑप्शन नहीं है इसका कोई। ठीक है, पीएफसी आपको हो गया। टेकएम बता देता हूँ, टेकएम और आपका, अगर मैं एक बार म्यूट कर देता हूँ जस्ट एक सेकेंड। टेकएम और गेल दोनों आपके एक ही तरह के सेटअप है, और हम तो क्या करते हैं सेम सेम सेटअप सेम तरह से हम हमेशा क्या करते हैं काम करते हैं, हम उसी चीज को ज्यादा प्रीच करते हैं जो कि हम बार बार रिपीट कर सकें। ठीक है, सेम क्या है, बड़ी मूव आई, रेसिस्टेंस है वन टू थ्री, बाय करोगे नहीं, क्यों नहीं करोगे, क्या करोगे, सौ परसेंट चल रहा है कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया सौ परसेंट, कोई दिक्कत नहीं है। हम ट्रेडर हैं, हमें सिर्फ यही मूव पकड़नी है, बीस से तीस परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट, सौ परसेंट मान लो, हमें पूरा इसको लाइफ टाइम के लिए तो खरीदना नहीं है कि पंद्रह सौ आएगा मेरा, मतलब पंद्रह से पंद्रह रुपए से पंद्रह सौ आएगा और मैं ट्रेडर हूँ और मैं राइड करूंगा, नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको बाय नहीं करना, वेट करना है, ये हुआ ये हुआ, अब तोड़ेगा बाय कर लेंगे। ठीक है, छोटा स्टॉप लॉस मिला, प्रॉपर पता है कि इसके बाद अगर ऊपर जाके वापस नीचे आता है कहाँ निकलना है, इसके नीचे, क्योंकि इसने जो ये रिटेस्ट किया या फिर नीचे गया उसको भी तोड़ दिया तो मेरा स्टॉप लॉस बढ़िया मिल गया। यहाँ पर क्या मिलेगा, ये स्टॉप लॉस या ये लोगे, ये जब लोगे ना आप और यहाँ पे बाय कर लिया, मान लो इस पे बाय कर लिया ये, तो आप कॉन्फिडेंस नहीं हो, आप अपने रूल्स के हिसाब से नहीं चल रहे, आप कह रहे हो चलो रख लेते हैं क्योंकि यहाँ पर तो इसने ब्रेक किया, ये भी वन टू थ्री रख लेते हैं, लेकिन ये वो स्टॉप लॉस नहीं है जो आप एक्चुअल में आइडियल सिचुएशन में हमेशा रखते हो, नहीं है ना। तो इसलिए बस वो एक रीजन आता है कि आपको ये शायद आपको जब ये नीचे आएगा ना तो आप यहाँ पे आएगा ना, यहाँ पर तो आप कंफ्यूज हो गए यार इसको ही रख लूं क्या, इसके नीचे रख लूं, चल थोड़ा सा और बफर दे देता हूँ। वो चीज पसंद नहीं है, वो चीज होनी नहीं चाहिए, तो उस वजह से हम इसको वेट करते हैं। अब चले जाते हैं इसके अंदर ही, मैं दिखा देता हूँ साथ के साथ गेल पे चला जाता हूँ। ठीक है, गेल पे अगेन क्या है, ये देखो गेल पे क्यों मैंने लाइन डाली है, ये देखो कहाँ से ये लाइन चल रही थी। अब ये ऐसे सोचोगे बीच में से क्यों डाली है, बीच में से नहीं डाली है, इसका भी बहुत रीजन होता है, शायद इसका डिविडेंड आया थोड़ा ऊपर नीचे, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखो यहाँ रुका था, फेक आउट दिया, यहाँ पे देखो छोटी छोटी रेंज बनाई है। अगेन मैंने जैसे बोला नहीं ऊपर नीचे जाएगा, इतने बड़े रेंज के अंदर इतने बड़े लेवल के अंदर ये छोटी मोटी छोड़नी पड़ती है। फिर ये आया, फिर ऊपर गया, नीचे आया, फिर यहीं पे आया, फिर यहाँ पे आया, तो इट मीन्स रेस्पेक्ट हो रही है। बट मैंने दोनों लेवल को काउंट किया, इसको भी और इसको भी, ऐसा नहीं कि इसको मिस कर दिया। ये क्या है, सेफ साइड वाला लेवल हो जाता है कि आपने एटलीस्ट ये वाला लेवल तो मार्क किया। अब देखो यहाँ पे जो मैंने मार्क किया था वो यहाँ पर भी काम कर रहा है, तो वो पीछे की साइड में बनता है मार्क करना। फिर इस लेवल पे आ जाते हैं, कहते हैं यहाँ पर तो इसने तोड़ दिया फिर से, फिर क्यों नहीं ले रहे इसको। तो देखो यहाँ रुका, इसके ऊपर ही टच हुआ, रेस्पेक्ट कर रहा है, यस। ऊपर गया, नीचे गया, इसको रेस्पेक्ट कर रहा है, यस। इसके ऊपर गया, वापस नीचे, रेस्पेक्ट कर रहा है, यस। तो इट मीन मुझे जरूरी नहीं है कि मैं सिर्फ टॉप टू टॉप ही चीजों को समझूं, मुझे नीचे भी मुझे दिख रहा है कि लेवल एक बन रहा है जो कि रेसिस्टेंस की तरह काम कर सकता है। क्या मैंने इसको बाय किया इतनी बड़ी कैंडल देखकर? क्या मैंने यहाँ पर देखा था? देखा था। क्या ये कैंडल पे देखा था? यस देखा था। यहाँ पर मैं कंफ्यूज था, इतनी बड़ी सेलिंग आई है, क्या इसको ये इतनी इस कैंडल में क्या ये कवर कर पाएगी? मुझे तो नहीं पता, मैं ऐसा इतना एक्सपर्ट नहीं कि मैं फ्यूचर में बता सकूं, कोई भी नहीं बता सकता है ना, तो वो चीज हम नहीं करेंगे। क्या ये इस कैंडल पे रिजेक्शन आके सिक्सटी पॉइंट से रिवर्स होगा? नहीं होगा। हमें क्या करना है, सेफ साइड रहना है। हमें अगेन सैंतीस में से कितने लेने हैं? तीन। वो क्या ये बन पाएगा? नहीं बन पाएगा, छोड़ दो। बड़ी कैंडल बनी, कोई दिक्कत नहीं है, रेंज के पास आ गई, बाय करना है नहीं करना, किसका वेट करना है आपको? रिजेक्शन का। हुआ हुआ बिल्कुल हुआ। देखो तो सब वही होता है, बहुत नॉर्मल चीजें हैं ये। और इतना सब करने के बाद भी हम फेल होते हैं, इस इतना करने के बाद भी फिफ्टी परसेंट के ट्रेड में मेरे स्टॉप लॉस हिट होते हैं, ये होता है, वो होता है, बहुत चीजें होती हैं, क्योंकि सिर्फ चार्ट पे काम नहीं होता, चार्ट के साथ साथ बहुत चीजें हैं जो कि हम स्किप कर जाते हैं, नेग्लेक्ट कर जाते हैं या नहीं आता हमें। पंद्रह बीस साल भी लग सकते हैं उसको चीजों को सही करने में। तो ये रिजेक्शन आया, अब आगे इसके बाद वापस रिजेक्ट आता है, तो मुझे पता चल गया कि इस लेवल की रेस्पेक्ट कर रहा है, यस, जो मैंने बहुत पुराना लेवल देखा है, अगर उसको ब्रेक कर रहा है, उस रिजेक्शन को क्लियर करके ऊपर जा रहा है, तो इट मीन्स ये कंटिन्यू कर सकता है और हम बाय अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो ये हमारी क्या होगा, लिस्ट में रहेगा। इस पे थे पीबीएल, सेल, पीएफसी, टेकम के पास थे टीसीएस। अब थोड़ा जल्दी जल्दी कर देते हैं, इसमें जैसे कुछ खास नहीं है देखने का। ये देखो एक लेवल बहुत बढ़िया लेवल शुरू से चलता आ रहा है, इस कैंडल में बहुत हैवी वॉल्यूम आई और आज रिजेक्शन को कवर किया, तो इसको अभी लिस्ट में रखना बनता है। अगर आईटी में, इससे क्या पता है एक चीज कि जब आप देखते हो आईटी में बहुत मूव आ रही है और आपकी लिस्ट में ज्यादा आईटी है, आईटी, एचसीएल टेक, ये आईटी, आईटी आ रहा है, तो आप क्या करते हो फिर पूरे सेक्टर वाइज जाते हो, आईटी में छोड़ देते हो इस लिस्ट को और सेक्टर में जाते हो, फिर देखते हो कि और क्या क्या मैं देख सकता हूँ और क्या क्या मैं बाय कर सकता हूँ आईटी में। तो इस तरह से हमें इंफॉर्मेशन भी मिलती रहती है कि आईटी में अच्छा टीसीएस भी चल रहा है, अच्छा टेकम भी चल रहा है, अच्छा ये भी चल रहा है, वो भी चल रहा है, तो इसका मतलब मैं आईटी में ही जाके देख लेता हूँ।
ठीक है, इसमें कुछ आपको ऐसा खास बताने का नहीं है। ये देखो, ये ऑल टाइम हाई यहाँ पे ब्रेक हुआ था, इसके बाद ये ऊपर गया था, एक छोटी सी रेंज बनाई, रेंज को ही मैंने बोला कि चलो अब स्टॉप लॉस ले लेते हैं, वो अभी तक ब्रेक नहीं हुई और ये चल रहा है। अगर ये इसके ऊपर जाता है तो फिर से एक नया बाय यानी एक रेंज, स्टॉप लॉस जो है ही मेरा ऑलरेडी, और ये बाय बन सकता है। हमने इसको क्या किया था, पहले ही यहाँ पर बाय कर लिया था, इस कैंडल में बाय किया था, पोस्ट किया था ग्रुप में, आप हैशटैग डाल के सिग्निटी डालोगे तो मिल जाएगा इस कैंडल में, ठीक है। ये पड़ा है मेरे पास, बट इसको लिस्ट से हटा नहीं सकता अभी, और भी इसमें अच्छा सब चल रहा है, कोई ऐसा लेवल इसने ब्रेक नहीं किया, तोड़ा नहीं है जो कि इसको हम नेग्लेक्ट करें। एचसीएल टेक ये लिस्ट में रखा था मैंने, मेरे पास था सब कुछ, हमने देखा था, इस पे डिस्कशन भी हुआ था लास्ट टाइम। 61.8 मैंने भी देखा, सबने देखा, लेकिन हमारा क्या था 1104 नहीं टूट रहा था, तब तक मैं इसमें जाना नहीं चाहता था। आज का हाई है 1104, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि भाई इसने रेजिस्टेंस लिया, इतनी अच्छी कैंडल बनने के बाद उसको मैं रेजिस्टेंस नहीं मानूंगा कि 1104 से रेजिस्टेंस लेकर नीचे गिरा है, कुछ कुछ गिरा नहीं है, तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि देखो उसी पॉइंट पे रेजिस्टेंस लिया है, उसका कोई लॉजिक नहीं बनता, ठीक है। ये छोटी सी मूव आई है और कुछ भी नहीं आया तो वो रेजिस्टेंस नहीं लिए उसने, यानी हम तो कब बात करते हैं उसकी कि उसको रेस्पेक्ट किया या नहीं किया। अगर ये अब ऊपर जा रहा है कल तो बहुत अच्छा बाय है, किसी ने आज भी कर लिया होगा तो उसके लिए अच्छा है, अभी पता चला है हमें कि अच्छा है, लेकिन अभी हम बोल सकते हैं कि हाँ वो अगर उसने किसी ने बाय किया तो वेरी गुड, अच्छा था, क्योंकि आपकी जो क्लोजिंग है वो अच्छी है और ये ऊपर कंटिन्यू कर सकता है। अगेन कंटिन्यू करेगा तो वो देखो रेसिस्टेंस और ब्रेक, यानी अब हम यहाँ ये देखो इतना बड़ा रेंज है तो इसके लिए ये नहीं करेंगे कि अब यहाँ पे जब टूटेगा तभी बाय करेंगे, नहीं, अब तो हम सपोर्ट के पास मिल रहा है तो सपोर्ट के पास भी बाय करते हैं, ठीक है। वो तो इसके पास तब करते हैं जब हमारे पास किस तरह का स्टॉक है, हर स्टॉक में अलग अलग देखना पड़ता है। अब इसमें हम ये नहीं है कि वेट करेंगे कि हाँ ये टूटेगा या इसका 61.8 होगा, ऐसा नहीं। ट्रेंड तो आप है, आईटी चल रहा है, आपको सब पता है। अब देखिए जैसे आपने अभी उसके लिए किया था पेप्सी के लिए कि आईटी है, अच्छा ठीक है, क्या कर रहा है, अप ट्रेंड, यस। कैंडल कैसी थी डाउन साइड में, छोटी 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 छोटी, कुछ खास नहीं, अप साइड में कैसी बड़ी बड़ी बड़ी, तो इसका मतलब प्री अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो ऐसा सब चीजों को आपको कंबाइन करके एक स्टॉक लेना होता है। मैंने नहीं लिया है इसको, ठीक है। मेरे पास सोनाटा था, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बोला कि सोनाटा था तो उसी को मैंने और ऐड करूंगा। सिग्निटी है मेरे पास, उसमें और क्या ऐड कर लूंगा, रेदर देन कि नहीं नहीं मैं ट्रेड्स लूं। और हायर हाई बन जाता है आईटी में, फिर तो वो सॉरी निफ्टी में या फिर मार्केट बहुत अच्छा चलती है, फिर यहाँ पर भी बाय करेंगे इसको, मौका तो यहाँ पे भी मिलेगा, यहाँ मिलेगा, हम तो ट्रेडर हैं, यहाँ से यहाँ तक की मूव मिल गई या यहाँ से और ऊपर की मूव मिल गई, हमारे लिए सब बराबर है, किसी में भागने की जरूरत नहीं है। फ्लोरोकेम आपको पता है, मैंने यहाँ पे पोस्ट किया था, ये मुझे अब रेट याद नहीं है कि अट्ठाईस अट्ठाईस तीस था या अट्ठाईस पच्चीस था, जो भी था, इस पॉइंट पे मैंने किया था इसका वॉल्यूम और ये कैंडल analysis करके, और कुछ नहीं किया था। ये कैंडल देखी मैंने, ठीक है, उसके बाद नीचे आया, ये बड़ी अच्छी कैंडल आई। इसके बाद देखोगे आप ड्राई अप हो रही है यहाँ पे वॉल्यूम, जब वॉल्यूम ड्राई अप होती है उसके बाद भी नीचे जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, गिरने दो उसको, बाय नहीं है। लेकिन जब आप बाय के लिए देख रहे हो तब आप देख सकते हो पीछे के, पीछे का इंस्टेंस क्या था, हुआ था, पीछे की वॉल्यूम कैसी थी, कैंडल किस तरीके थी। तो जब आप देखोगे हर कैंडल के बाद नीचे आ रहा है, ये बड़ी कैंडल बनी थी। सेकंड जब ये बनता है ना, ये मैंने बहुत बार ऑब्जर्व किया है कि जब बड़ी कैंडल के बाद ये सेकंड बनता है तो चांसेस है कि एटलीस्ट फर्स्ट रेजिस्टेंस तक जा सकता है। चांसेस अगेन कोई कंफर्मेशन नहीं होती किसी चीज की। तो ये बाय किया था। सेकंड यहाँ पर कोई मैंने एग्जिट नहीं किया, मेरा स्टॉप लॉस क्योंकि जब ये लिया था मेरा स्टॉप लॉस भी यहीं पे रहा था, मैंने ऐसे झट से ऊपर नहीं किया था इसको, ठीक है। कोई मैंने एग्जिट नहीं किया इसमें, इवन और ऐड किया है इसमें, ठीक है। यहाँ पर कहीं पे ऐड किया था इस कैंडल में और आज भी ऐड किया है, ठीक है। अब मैंने अगेन वो बोला ना कि सेम स्टॉक में ऐड करते चले जाओ, लॉस होगा तो एटलीस्ट उसमें जीरो जीरो ही जाएगा, नए स्टॉक्स में अभी ऐड नहीं करेंगे, इन्हीं को राइड करेंगे। तो आज ये उस रेजिस्टेंस तक चला गया है। किसी को नया बाय करना है तो कैसे करेगा, छोटा सा स्विंग आया तो बाय कर लो, डी टेस्ट आया तो बाय कर लो, लेकिन अभी ये हमारे पास क्या है, लिस्ट में रहना चाहिए, तभी हमें पता चलेगा कि नेक्स्ट मूव क्या आएगी। स्ट्रेट चलता है तो ठीक है, हमारे पास है, और अगर आपने जिसने नहीं लिया है और वो स्ट्रेट चलता रहता है तो मत लो, क्योंकि इतने सारे स्टॉक्स हैं उसमें से एक नहीं लोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कोई मुझे प्रॉफिट देगा, कोई आपको देगा। ओएनजीसी क्यों है लिस्ट में, तो इसका मैंने analysis किया था कि ये देखो ये लेवल निकल के आया था बीच में से, ये देखो गैप गैप गैप, कितनी बार यहीं पे इसी लेवल से गैप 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 बन रहा है, और आपको लास्ट टाइम भी थोड़ा सा ऊपर हो गया लेकिन गैप है। और यहाँ पर भी देखो उसी ने उसी को रेसिस्टेंस माना। तो ये मैंने आ, इस कैंडल पे इसको लिस्ट में डाला था ओएनजीसी को यहाँ पर, तो बाय नहीं किया, इसका वेट किया, नीचे आया, ऊपर गया। अगेन मैंने क्या देखा, ये चीज थोड़ा सा डिफिकल्टी है इसके लिए पार करना, अभी वेट करते हैं। तो अगेन इसको वेट किया तो किसी और में जाऊंगा, लेकिन आज इसने क्या दिखाया, अच्छा मूव दिखा रहा है, पॉजिटिव पॉसिबिलिटी है कि कंटिन्यू करे, लेकिन अगेन लिस्ट में रहेगा, जरूरी नहीं है लिस्ट में जो चीज रहेगी वो थर्टी सेवन के थर्टी सेवन बाय करने, नहीं मन नहीं करता तो मत करो। जैसे मैं इस पे बाय कर रहा हूँ और मेरा हाथ चला गया केपीआईटी पे और वो जा रहा है ऑल टाइम हाई, तो मैं करूंगा मेरे पास एक स्टॉक लेने की जगह है, ओएनजीसी लूँ केपीआईटी, ऑल्दो बहुत अच्छा है ओएनजीसी, हो सकता है जब मेरे लेने के बाद बीस परसेंट चल जाए, पर मैं उस टाइम पे किस पे क्लिक कर दूंगा, केपीआईटी, और बाय कर लूंगा, ठीक है। तो जरूरी नहीं है कि हम इतने लकी हैं कि जो हम बाय करें वही चले, ठीक है। केपीआईटी हम बात कर चुके हैं। जायडस, तो मैंने आपको ये दिखाया है कि हर एक स्टॉक को मैंने अगर रखा है तो हर एक स्टॉक का रीजन, हर एक स्टॉक का रीजन है लेने का, हर एक स्टॉक को टिक करने का रीजन है। कुछ भी आपने अगर कोई लगता हो कि ऐसा नहीं है तो कुछ बेकार था, डाउन ट्रेंड था, फिर भी आपने क्यों रखा। और इस लिस्ट को लाइव मार्केट में बनाया है मैंने, कितने स्टॉक्स को देखकर, ये रही लिस्ट, करंट स्टॉक फोर सेवेंटी वन, नहीं नहीं सॉरी थ्री नाइनटी और करंट लिस्ट में से भी थोड़े से देखे थे, तो ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड स्टॉक में से देखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ज्यादा ज्यादा पंद्रह बीस आधे घंटे का काम था, क्योंकि इतनी सारी चीजें देखने के लिए टाइम नहीं लगता अब जो पहले लगता था। जायडस आप ये देख रहे हो, ये रेजिस्टेंस थी, बड़ी कैंडल बनी, इसको नहीं ब्रेक किया, छोटी छोटी कैंडल्स बनती है, कोई दिक्कत नहीं है, इसको ही मदर कैंडल बोलते हैं, इसको ही हम क्या बोलते हैं एब्जॉर्प्शन या रिलैक्स कर रहा है स्टॉक, कुछ भी बोल दो, जब तक इसका लो नहीं तोड़ रहा तब तक कोई दिक्कत नहीं है। वापस ऊपर जा रहा है, पॉजिटिव है, इसको तोड़ता है तो ऑब्वियसली पॉजिटिव है, और तो इस तरह से ये लिस्ट में है। तो इतना आप, आपको अगर टाइम लगता है तो आप क्या करो, रोज प्रैक्टिस करो, रोज ऐसे ढूंढो, आपका भी टाइम कम होता चला जाएगा, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए मुझे क्या चाहिए, मुझे वो जो चाहिए वो मेरे को वो मिल रहा है तो मैं उसको ओके करता हूँ, नहीं मिल रहा तो छोड़ देता हूँ, ठीक है। तो इस तरह से टाइम बहुत कम लगता है। तो अभी तक आपको मैंने जो समझाया, आपको किसी को लगा हो कि इसमें तो कोई रीजन ही नहीं है रखने का, तो अभी अनम्यूट करके बोल सकता है, नहीं तो चैट में डाल दो ग्रुप में, स्टॉक का नाम भी आप डाल सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं मारुति। मारुति का इसको देखने का रीजन क्या था, स्टॉक को अलग बात है, देखने का क्या रीजन था, फर्स्ट टाइम मैं मारुति पे कैसे आया, मारुति का क्या देखा था मैंने, सेल बहुत अच्छी आई। सेल मतलब इस टाइम जनवरी की बता रहा हूँ मैं, जनवरी में सबसे हाईएस्ट सेल इसी में थी। तो ये मैंने आज नहीं देखा है, ये इस, ये जो बड़ी कैंडल बनी ना यहाँ पे लिस्ट में रख दिया था मैंने इसको मारुति को, और वेट कर रहा था कि 61.8 पे देखो एक और टच है, बड़ी कैंडल भी बनी है, ये टच आया है, क्या ये क्रॉस कर पाएगा इसको, नहीं कर पाया, तो इसको मैंने लिस्ट में रखा हुआ है बहुत पहले से। तो ऐसे हमें बहुत दिन वेट करके फिर एक अपॉर्चुनिटी मिलती है, फिर हम हाथ मारते हैं उसमें, तो वेट भी करना होता है। तो यहाँ पर मैंने देखा था जब जनवरी है ना, हाँ तीस जनवरी के आसपास आया होगा जो भी डाटा आता है इकतीस से तीस को, तब से मैं इसको लिस्ट में लेकर बैठा हूँ, वेट कर रहा हूँ, वेट कर रहा हूँ, मूव कैसी है। अब देखो ये बेकार मूव देता हटा देंगे, कुछ भी बेकार नहीं बना रहा, सब कुछ सही कर रहा है, तो एक मौका आएगा और उसमें बाय करो और मजे करो फिर। अब वो क्या है, वो आ गया, कैसे देखो तो सब पता चल जाता है, जो अपना आप ये देखोगे छोटी छोटी कैंडल है कुछ है, सब दिखता है, अपना समझ आता है कि वॉल्यूम कम ही होगी, ठीक है। तो ये कैंडल बनी बड़ी, यहाँ से रिजेक्शन आया, बड़ी कैंडल मदर कैंडल टाइप का बना बना, उसके ऊपर नहीं जा पाया, ठीक है, डाउन गया, इसको ब्रेक कर दिया, इसका मतलब अब हम आराम से बैठेंगे, छोड़ देंगे इसको, लिस्ट से इवन हटा भी सकते थे। ये आया, ये रिजेक्शन आई, तो आप देख रहे हैं जो लास्ट टाइम आपकी जो सपोर्ट था, इसका मतलब उसको ये रेस्पेक्ट कर रहा है, कोई बड़ी बात नहीं है समझने में। देखो आपको यहाँ नहीं लेना, आपको यहाँ नहीं बनाना, आपको यहाँ से देखना है सारे कौन सा लेवल एक अभी तक काम कर रहा है, ये काम कर रहा है, काम कर रहा है, काम कर रहा है, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पर भी, इसका मतलब मेरा सपोर्ट के पास है। और आज की कैंडल क्या बता रही है कि आपको रिजेक्शन के लिए ओके है। अब नेक्स्ट टाइम आपको क्या हो जाएगा, इस कैंडल के बाद आपको बाय सेल करने से क्या बेनिफिट मिलेगा, नेक्स्ट कैंडल हो सकता है डाउन में आए, आप आराम से बैठ जाओगे, फिर इस कैंडल के हाई का आराम से वेट करोगे टूटने का। कल अगर आपको ऊपर मिलता है तो आराम से आप एंट्री कर सकते हो, ये स्टॉप लॉस भी ले लोगे तो भी चलेगा, ये स्टॉप लॉस लोगे सेफ साइड में तो ये ज्यादा बेटर है जो लॉजिकल आइडियल बोलते हैं ये, और इसको 61.8 तक के लिए एटलीस्ट हम फिर एक देख सकते हैं कि हाँ, और जब ये चलेगा तो और अगर अच्छी और कोई न्यूज आती है, कुछ अच्छा चलता है तो क्रॉस भी कर जाएगा, ठीक है। और हम, हमें क्या चाहिए, एक फेक आउट ही चाहिए ना, एक समझ लो ये बड़ा सा फेक आउट आया वापस नीचे गिरा, हम निकल जाएंगे, हमें तो प्लस मिला कुछ, हम 61.8 पे निकल रहे थे बट इसमें क्या हुआ, एक ऊपर मूव आई और फिर गिर रहा है, तो हम वहां निकल गए, तो हमें कोई फर्क ही नहीं पड़ा, हमें एटलीस्ट एक सिग्नल भी मिल गया और मतलब ऐसा नहीं हुआ कि यार हम क्यों निकल गए, और प्रॉफिट भी मिल गया। उसके बाद वो फिर गिरे कुछ भी हो हमें मैटर नहीं, ठीक है। तो इसलिए ये रीजन दिख रहा है आपको प्लस में, ये अपना है वैसे भी जो ऑल टाइम हाई के पास। हाँ इसमें अच्छा एक रीजन बता दूं इसको क्यों लिया था, लास्ट टाइम ही हम डिस्कस कर चुके हैं, मुझे याद आया कि मैंने बोला था कि बहुत छोटे छोटे से ये कप बनाएगा, तो अभी मैं इसको वो नहीं बोलूंगा कि हेड एंड शोल्डर है, लेकिन बस ये मान लो कि हॉरिजॉन्टल है। मेरे को याद आ गया लास्ट सेशन में हमने बात की थी इसकी, तो उस टाइम पे हमने शायद इसको यहीं पे डिस्कस किया था, शायद नीचे ही किया था, इस ये बड़ी कैंडल भी नहीं बनी थी, यहाँ पर डिस्कस किया था, अगले दिन ही शायद बड़ी कैंडल बन गई थी। अगर एक बार देख लेते हैं, सैटरडे संडे होगा तो मंडे ना, ये फ्राइडे, ये देखो इस कैंडल पे आई थिंक फ्राइडे को सैटरडे संडे को इस पे डिस्कस किया होगा हमने शायद, मेरे को ध्यान नहीं आ रहा, ठीक है। तो रेडियो पे चलते हैं, इसमें कुछ नहीं है, कोई मेरे कन्विक्शन नहीं है, बस रखा है और मेरे को समझ नहीं आ रहा था इसमें कि एक ये रिजेक्शन है, ये वाला है, तो इसको किस तरह से बाय सेल किया जाए। ये देखो ये रिजेक्शन है, ये रिजेक्शन है, तो रखा है क्योंकि स्टॉक सब कुछ सही है, आगे इसमें फ्यूचर में कुछ अगर मिलता है तो, क्योंकि बहुत ज्यादा इसमें फेक आउट्स बहुत ज्यादा है, ठीक है। और कुछ नहीं है, हॉरिजॉन्टल लाइन को आपको ब्रेक करेगा, क्या करेगा, तो इससे क्या होता है, आपको लिस्ट में रखा है लेकिन आपको इससे क्या ऑब्जर्व करते हो तो आपको समझने के भी तो मिलता है ना, इस यहाँ का समझा हुआ कुछ कहीं और यूज करूंगा, ठीक है। एम एंड एम फाइनेंस कोई बड़ी चीज नहीं है समझने के लिए, all time high all time high आप यहाँ पे देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि बहुत लंबा टाइम हो गया है 19 तक, आप इतनी बड़ी ट्रेड नहीं कर रहे। कोई एक आपको हॉरिजॉन्टल लेवल दिख रहा होता तो अलग बात थी। तो आप चलते हैं यहीं पर, तो ये क्या कर रहा है, बहुत बड़े बड़े स्विंग्स बना रहा है, तो आप इसको तो भूल जाओ कि इसको होल्ड करके हम बड़ा कुछ करने वाले हैं। लेकिन यहाँ पर क्या दिखता है, गैप ऊपर गया, सेम जो मैंने बोला, बड़ी कैंडल छोटे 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 नीचे आया, बिल्कुल लो वॉल्यूम ड्राई अप, ठीक है, वॉल्यूम को ऐसा हम देखने नहीं है, लेकिन इस लेवल को ना तोड़कर बैठा है। अभी बाय नहीं है, ये क्या है, कोई हाई या कुछ तोड़ा नहीं है, कोई अच्छी कैंडल नहीं बनी है, लेकिन क्या है ये जब तक इसको नहीं तोड़ रहा, इसके पास में आता है और फिर ऊपर जाता है या फिर स्विंग हाई तोड़ता है, तो जब तक ये नहीं तोड़ रहा, ये बहुत अच्छा स्टॉक है, बड़ा अच्छा सेटअप बनेगा।
ठीक है, जीएसपीएल हमने लाइव मार्केट में पोस्ट किया था, कुछ नहीं है इसमें भी, सेम हॉरिजॉन्टल बाउंड्री है। जो हमने बात की थी लास्ट टाइम, अगर हमने बात की थी आपको याद होगा कि क्लोजिंग इसके ऊपर होने दो, तो क्लोजिंग क्या थी इसकी थी कि जब इसके ऊपर क्लोजिंग हो तब हम उस दिन देखेंगे, हम बोला था। तो ये थी 282.80, कल की क्लोजिंग क्या थी 282.85, मतलब पांच पैसे से ऊपर क्लोजिंग हो गई है। ओके ठीक है। सेकंड, पांच पैसे से ऊपर क्लोजिंग हो गई है, उसके ऊपर जा रहा है। यहाँ पे मेरे को आइडिया मिल गया था कि ये आज ऊपर ही क्लोज होगा, ठीक है। जिस तरह की मूव है, जिस तरह की कैंडल बन रही थी, उससे तो मेरे को आइडिया आ गया था और ये मैंने इसलिए कि अभी ऊपर जा सकता है इसके। अब कल ऊपर जाएगा नहीं जाएगा वो तो फिर पता नहीं चलता, लेकिन हम तो क्या करते हैं थोड़ा सा हम पहले भी बाय कर लेते हैं, कई बार प्री अटेम्प्ट कर लेते हैं कि ऊपर जाएगा, और इस तरह से हम स्टॉप लॉस ले लेते हैं कि अगर नीचे आके वापस भी ऐसे भी जाता है तो हम सेफ साइड रहें, और पूरा ही गिरना है तो फिर तो निकल ही जाएंगे। क्राइसिल आपको याद है इसका, इसमें मेरे को ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, बहुत बार इसको हमने डिस्कस किया है कि ये ऊपर जा रहा है sixty one point eight one attempt, second attempt, फिर आया एक छोटा सा स्विंग, ठीक है, कुछ ऐसा नेगेटिव नहीं है, और फिर ऊपर चला गया। और अब क्या होता है देखेंगे, यहाँ तक जाता है, यहाँ तक जाता है, या यहाँ से कहीं रिवर्स होता है। एनटीपीसी में जो लिया था जिस रीजन से वो यहाँ पर था, अभी ये रेंज में चला गया है, ठीक है। अब रेंज तोड़ेगा या नहीं तोड़ेगा वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर मैंने इसको देखा था कि ये छोटी सी रेंज तोड़ रहा है, यहाँ पर एक रिजेक्शन, दो रिजेक्शन, और उस टाइम पे इसने रिजेक्शन को ऊपर चला गया था ये, तब मैंने इसको रखा था कि हाँ अब ये रिजेक्शन सब तोड़ रहा है और ये ऊपर जाना चाहिए, लेकिन शाम तक आने तक ये वापस नीचे आ गया। अगले दिन बड़ा अच्छा ऊपर गैप हुआ तो मेरे लिए पॉजिटिव हो गया। अब इसके बाद रेंज चल रही है, आप इसको बाय करना, अगर ये ऊपर जा रहा है और इसको बाय करना है तो बहुत सिंपल है, ये आपका स्टॉप लॉस हुआ और आपने चलने दिया, और आपका ये टूटा, आपने एग्जिट कर दिया। तो इस तरह के ट्रेड तो जो मदर कैंडल में चलते हैं, स्टॉप लॉस अच्छे मिलते हैं तो उनको कर लेते हैं हम कभी-कभी, ठीक है। ये सिर्फ लिस्ट में है, कोई ऐसा बाय नहीं है इसमें, इसको क्यों रखा है, मल्टी टेस्ट मल्टी ईयर जो आपका सपोर्ट बन रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि नीचे वाला क्यों नहीं लिया, आप देख सकते हो यही लेवल रेस्पेक्ट कर रहा है ना कि नीचे वाला, ठीक है, ठीक है। एक बार उसको अगर क्लियर नहीं किया तो ऐसा नहीं है कि उसका मतलब उसकी रेस्पेक्ट नहीं है। अब देखो फिर से उसी लेवल पे रुका है, तो ये एक लेवल ऐसे ड्रॉ ही करना होता है जिसपे आगे भी आपका स्टॉक रुके, मतलब ऐसा एक तरह से ऐसा मान लो कि हमने लाइन पहले ड्रॉ कर दी यहाँ पर और अब आगे वो उसी पर रुक रहा है क्योंकि उसको हमने बता दिया कि भाई वहां रुकना है। <laughs> तो इस तरह से होता है तो अच्छा, अच्छा भी रहता है और आपको अपने ऊपर भी पता चलता है कि हम कितनी एक्यूरेसी हमारी हो सकती है। यहाँ पर रुका, जिस दिन मार्केट गिर रही थी यहीं पर था ये, उस दिन भी यहीं पे था, अगले दिन इसने बहुत अच्छी कैंडल बनाई तो मैंने यहाँ पर इसको डाला था लिस्ट में, और अब ये ऊपर जा रहा है, लेकिन बाय हो जाएगा नहीं। तो मैंने क्या देखा, एक लेवल निकाला यहाँ से गैप, ये भी उसी को टच कर रहा था, ये भी उसी को टच कर रहा था, और जो रेंज बनी थी ये भी उसी के ऊपर थी। तो इट मीन्स एटलीस्ट इसके ऊपर तो जाना चाहिए, तब मैं देखूँगा, अदरवाइज मुझे क्या करना चाहिए, इस स्विंग हाई के ऊपर जाएगा तो ये तो अच्छा है, क्योंकि मैं इसको लाइन को हटा दूँगा, फिर क्या हो जाएगा, ये डब्ल्यू पैटर्न की तरह काम करेगा, है ना। लेकिन इसके ऊपर जाए तो बहुत अच्छा है, लेकिन अभी क्या है ना, सपोर्ट के पास है तो रिस्क भी ले सकते हो, क्योंकि एक छोटा सा स्विंग भी मिल गया तो भी काम बन जाएगा। कई बार होता है छोटे छोटे स्विंग भी लेने चाहिए, जरूरी नहीं कि मैं इतने बड़े स्विंग के ही हर बार सोचूं। तो सपोर्ट के पास है, अच्छा है, छोटा सा स्विंग बन के ऊपर जाता है तो और अच्छा है, लेकिन मैं कोशिश रहूँगा जब तक इस लेवल को नहीं तोड़ रहा। अगर इस लेवल को तोड़ नहीं रहा, फिर से यहाँ पे एक ऐसी रिजेक्शन दे रहा है, तो कॉस्ट टू कॉस्ट भी निकलने को तैयार हूँ, उसके बाद फिर कुछ भी हो, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इसको देख रहे हैं कि इस पे ऊपर जाता है नहीं जाता, लेकिन लिस्ट में रखना है। हम ये डिस्कस नहीं कर रहे, अच्छा नहीं किया, ठीक है, कुछ नहीं है इसमें भी। देखो हॉरिजॉन्टल लाइन कितनी अच्छी बन रही थी, और उसके बाद ब्रेक किया, रेंज बनाई, रेंज को ब्रेक किया, अब रिटेस्ट करता है और उसके बाद वापस स्टार्ट करता है तो बहुत अच्छी बात है, मेरे पास है होल्ड में पड़ा है ये। और ये स्टॉप लॉस नहीं है, अब स्टॉप लॉस इस रेंज के ऊपर रखा है, मतलब लाइन जरूरी नहीं है चेंज करना, कभी कभार छूट जाती है, ठीक है, ये ठीक है। तो ये मेरा अब स्टॉप लॉस हो जाएगा। देखते हैं stop loss in the sense कि रिटेस्ट करके ऊपर जाता है या उसके बाद वापस पूरा ही नीचे आ जाता है। तो नीचे आएगा तो क्यों मैं कोस्ट से नीचे इसको जाने दूँगा, नहीं, और अगर वो कंटिन्यू करता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब इसके ऊपर सामने भी ये बहुत बड़ी रेंज है, नेगेटिव रेंज, लेकिन क्यों लिया, तो आप देखो ये जो नेगेटिव रेंज है, लेकिन स्टॉक की मूव देखो, स्टॉक का ट्रेंड देखो, ये देखो ये ट्रेंड है, ये ट्रेंड, ये, ये और ये, फिर तो वो चीज को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। कोई मल्टी ईयर बहुत बड़ी है, ऐसी कुछ फेलियर नहीं था, इस वजह से इसको लिस्ट में रख सकते हैं। इस वजह से इसको सिर्फ ये नहीं कि इसकी वजह से हम इसको नेग्लेक्ट कर दें। और हमने वैसे भी यहाँ लिया है, ना कि ऑल टाइम हाई के पास ले रहे हैं, जो कि हमारी रेजिस्टेंस बहुत पास हो। गेल मैंने एक्सप्लेन कर दिया, इसको अब दोबारा करने की जरूरत नहीं है। आईटीसी इंटैक्ट है तब तक ये कोई दिक्कत नहीं है, चलने दो इसको। ये ऑल टाइम हाई का ये लेवल है, लेकिन अभी एक छोटा सा स्विंग मिला है, इस स्विंग के नीचे नहीं जाए तो बेटर है, जाता है तो एटलीस्ट इस लेवल के नीचे तो नहीं टूटना चाहिए, यानी एक तरह से ये हायर हाई की तरह ही चलता रहे तो अच्छी बात है। नया बाय मैं रिकमेंड नहीं करूँगा अभी, क्योंकि ये जो रेंज बन रही है इसमें वॉल्यूम भी इंक्रीज डिक्रीज इंक्रीज डिक्रीज ऐसी कुछ हुई नहीं है, जैसे होता है ना ड्रैप, वो सब कुछ नहीं है अभी इसमें, तो कहना मुश्किल है कि अभी, क्योंकि पैटर्न नहीं है अभी कुछ। अब तो जिसने बाय कर लिया कर लिया, जो पड़ा है जिसका पड़ा है, अब ये कोई पैटर्न नहीं है कि ऐसा ऐसा जाके ऊपर जा रहा है तो मैं ले लूँ, ऊपर जाएगा तो ले लूँ, नीचे यहाँ पर लूँ पता नहीं अभी तो ये नीचे जाएगा ऊपर जाएगा, तो ऐसी सिचुएशन में छोड़ दो उसको।
महिंद्रा सी आई आपका, ये इसने यहाँ पे ब्रेक किया था, जैसे मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, इस तरह से क्या है, ये छोटे छोटे आपको शेकआउट देकर चलता रहता है, तो चलने दो, मेरे पास है इसको, कोई दिक्कत नहीं है इसके। और अभी ये यहाँ पर देखो, ये मेरा स्टॉप लॉस है, पहले ये था थोड़ा सा, मैंने थोड़ा सा ऊपर कर दिया इसको, ठीक है। और बस ऐसे ही कि यहाँ तक भी आ गया तो फिर निकल ही जाता हूँ, यहाँ तक भी वेट करके क्या करूँगा, तो इसलिए अलर्ट लगाया है। तो उसके बाद अब ये चलता है कंटिन्यू, अच्छी बात है। इतनी बड़ी कैंडल के बाद रेंज पक्का आएगी और शेकआउट भी आराम से आएंगे, हो सकता है हमें निकलना पड़े। कितने स्टॉक बचे हैं, बस इतने ही है, ठीक है। हाँ, तो जो बैंक में था, बैंक में मैंने दो स्टॉक सेलेक्ट किए, एक तो ये, ये सपोर्ट के ऊपर है और ये हायर हाई बना के ऊपर जा रहा है, फर्स्ट ये, और दूसरा हमने सेलेक्ट किया था, दिखा देता हूँ मैं अभी। आईसीआईसीआई बैंक में देखो सपोर्ट के ऊपर है, एक रेंज बनाई थी, उस रेंज के ऊपर ही है, ऑल टाइम हाई के पास है, ये पास है आसपास। अगर बैंक्स में मुझे कोई स्टॉक लेना है तो ये इस तरह से लिया था, ये नहीं कि मैंने इसको रखा है, बट कुछ होता है ना कि आपको डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा कि बैंक में चले तो क्या लूंगा, कि ये तो मूव कर रहा है ऊपर सपोर्ट से, तो मुझे देखना है ना कि सपोर्ट से अच्छा कौन है। एक तो कोटक सपोर्ट पे है और आईसीआईसीआई क्या है, सपोर्ट से रिवर्स भी हो रहा है, ठीक है। ये हो रहा है, नहीं हो रहा, कुछ ऐसा खास नहीं है तो छोड़ दिया। फेडरल बैंक है अच्छा, देखा था मैंने, हाँ ठीक है, ये सपोर्ट था, इसके ऊपर है, ठीक है, इसको भी हम लिस्ट में रख सकते हैं। अब क्या होता है, आपके पास इतने स्टॉक हैं, ये चल रहा है तो कैसे लोगे, सब कुछ बाय करोगे नहीं। फिर क्या करते हैं, अब हम बैठे आराम से, पांच दिन बाद हमें पता चला कि चलो एक सेल करना है, दो सेल कर दिए, अब फ्री हैं। फिर उस टाइम देखेंगे कि ये ऐसा बना रहा है कुछ, फिर इसको बाय कर लेंगे, चलने देंगे, यहाँ से कुछ रिटेस्ट कर रहा है, तो ऐसे लिस्ट में चलता रहेगा। कई बार हम नहीं लेंगे उसको, आगे हो सकता है दो महीने बाद कहीं और लेवल पे उसको बाय करें, लेकिन ये पता रहेगा कि हाँ उसने वो इंपॉर्टेंट लेवल नहीं ब्रेक किया है, उसको चल रहा है, ऐसे नजरों के सामने रहते हैं स्टॉक्स। अच्छा, ये भी है इस लिस्ट में, ठीक है। किर्लोस्कर के लिए कुछ आपको ऐसा कुछ खास नहीं है मेरे लिए बताने को। मैंने जैसे बताया था लास्ट टाइम कि ये सपोर्ट रिटेस्ट किया था, यहाँ बाय था, अब कुछ ऐसा है नहीं नया बाय करने के लिए, लेकिन ये आपका अच्छा चल रहा है तो लिस्ट में रखना चाहिए इसको, क्योंकि इतना अच्छा ट्रेंड, इतना अच्छे लेवल से ऊपर जा रहा है ये, यहाँ से इसको रिटेस्ट कर करके, और ये अगर यहाँ पर रिटेस्ट आता है तो बहुत अच्छा फिर से नया फ्रेश बाय पक्का देगा ये। और जब तक चल रहा है चलने दो। और इसने पैटर्न बहुत अच्छा बनाया था यहाँ पर, जो ये बनाया था ना ये पैटर्न, मैंने उस टाइम देखा नहीं, नहीं तो मैं इसको यहीं पे बाय कर लेता। वॉल्यूम के साथ भी, कैंडल भी बहुत अच्छा पैटर्न है ये, इस वजह से भी मैंने इसको ऐसे देखो, ऐसे मैं पिक नहीं करता, आपको पता है कि मैं ऐसे कोई रिटेस्ट किया छोटा सा और ब्रेकआउट दे रहा है छोटा मोटा सा, तो ऐसे बाय कर लूं, चलते हुए स्टॉक को नहीं करता। लेकिन ये बड़ा अच्छा पैटर्न बना रहा था, मैंने पहले नहीं देखा इसको, नहीं तो मैं इसको तभी उठा लेता।
फार्मा में तो सिर्फ एक आपका जाइडस और एक स्टॉक, बस दो ही स्टॉक हैं जो कि आप रख सकते हो लिस्ट में, वरना कुछ नहीं है। आता हूँ मैं उस पर। एक आपका जाइडस हो गया और हम देख लेते हैं, बस ये लिस्ट ये खत्म ही हो गई, ठीक है। सूर्य रोशनी क्यों है लिस्ट में, आप देख सकते हो ये टच था, वन टच, यहाँ one touch, two touch, three, four, five, और उसके बाद यहाँ पे जिगजैग बना रहा है, तो जिगजैग बना रहा है, लेकिन आप क्या देखोगे ये मर्दर कैंडल बनी, इसका लो नहीं तोड़ा, फिर एक और कैंडल बनी, अब एक और, अब इसका हाई और इसका हाई टूटता है तो इस बड़े अच्छे स्टॉप लॉस के साथ ये क्या कर सकता है, ऑल टाइम हाई के लिए आराम से जा सकता है। और सेकंड रेजिस्टेंस, नेक्स्ट रेजिस्टेंस हो गया अराउंड 472, तो अच्छा एक मूव मिल सकता है इसमें, ठीक है, 742 के आसपास। मतलब हटा भी सकते हैं इसको, ऐसे कुछ खास मेरे को अब नहीं लग रहा, उस टाइम पे जब ये मजा नहीं आ रहा, वॉल्यूम भी डाउन जा रही है। तो हाँ एक चीज और, इसको मैंने दो लाइन क्यों ड्रॉ की और आज क्यों नहीं दिया इसको, ये चीज मैंने नोटिस की कि इसके हाई पे तो एटलीस्ट जाएगा तब मैं इसको देखूँगा, देखूँगा मतलब इसके ऊपर वॉल्यूम भी डिग्रेड होती जा रही है, ठीक है। तो सेकंड राउट मोबाइल, कोई इसमें बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है। First touch, second touch, third, fourth, fifth, sixth, seventh, eighth, ninth, तो इसको क्या लाइन बनाएँगे या नहीं बनाएँगे, बनाएँगे। ट्रेंड लाइन ड्रॉ की, कोई बड़ी इसमें भी रॉकेट साइंस नहीं है, ड्रॉ किया, इसके ऊपर जाता है तो अच्छा है, नीचे रहता है तो बेकार है, वेट कर रहे हैं बस। तो राउट मोबाइल आपको पता होगा, किसी ने पोस्ट भी किया था अपने मेन ग्रुप में और उसने बोला था राउट मोबाइल कैसा है, तब से मेरी लिस्ट में बढ़ा है। ऐसा नहीं है कि आपके स्टॉक्स या नाम नहीं देखता मैं, सारे नाम देखता हूँ, सबको देखता हूँ, जो लगता है मुझे उसी टाइम पे लिस्ट में रखना है तो रख लेता हूँ, वो बेकार हो या वो नहीं होता। किसी ने मेरे को किर्लोस्कर बोला और वो बोल रहा है यार अब मैं इसको कैसे बाय करूँ, तो नहीं रखता, तो लगता है हाँ इसमें कुछ बात आ सकती है, टाइम अगर है इसका भी आ सकता है तो रख लेता हूँ। तो आपके स्टॉक्स ऐसे नहीं है नहीं देखता, लेकिन मैं सब देखता हूँ, ठीक है। अगेन ऑल टाइम हाई के पास एक रेंज है, तो इसको अभी हम क्या करते हैं, बैठे हैं इसमें, और ये अगर तोड़ता है ऊपर जाता है तो बाय फिर से बनेगा। ये एक तरह से रिटेस्ट भी आप बोल सकते हो, रिटेस्ट के ऊपर ऑल टाइम हाई के लिए देखो ये ऑल टाइम हाई हो गया, यहाँ पर देखो मैं इसको ये ऑल टाइम हाई देखो रेंज है, ये देखो यहाँ से रेंज, ठीक है, ऑल टाइम हाई के को ब्रेक यानी, यानी रेसिस्टेंस के नीचे एक रेंज बन रही है तो वो पॉजिटिव ही होती है, और रेजिस्टेंस के नीचे, लेकिन इसमें एक चीज समझने वाली बात है, ये ऊपर गया, ये डाउन आया, फिर एक बड़ी कैंडल बनी, फिर एक डाउन आया, फिर यहाँ पर ऊपर गया, कोई वॉल्यूम नहीं आई, फिर डाउन आया, इसमें कोई वॉल्यूम नहीं आई, तो ये डाउन जाके वापस आ सकता है, लेकिन प्री अटेम्प्ट ना करके हम क्या करेंगे, यहाँ तक का वेट करेंगे, इसको ब्रेक करे या फिर ऐसी कोई सिग्नल दे, वेट करे, कुछ ऐसा बताए, अभी कोई प्री अटेम्प्ट नहीं करेंगे, ठीक है। मिर्जा मिर्जा क्लीन है आपके पास, अब मैंने पोस्ट कर चुका हूँ। ये इसने बहुत अच्छा इसने वो बनाया था, रिवर्सल पैटर्न बनाया था, यहाँ से ब्रेकआउट दिया। 61.8 के लिए मैंने बोला था कि तोड़ रहा है, बाय कर सकते हो। रिटेस्ट किया, बिल्कुल क्लीन रिटेस्ट किया, ऊपर है। अब आगे इसके बाद वापस नीचे जाता है, ऊपर जाता है, वो मुझे भी नहीं पता, लेकिन प्रॉपर सेटअप आपके सामने है, बिल्कुल क्लीन सेटअप है। वो लाइन जो ड्रॉ की थी उस अगले लाइन पे आज ड्रॉ थोड़ा ना की है, वो तो यहाँ ड्रॉ की थी, इस पॉइंट से इस गैप के साथ, इस टच के साथ, इस टच के साथ ड्रॉ की थी, उससे टेस्ट हुआ प्रॉपर और ऊपर जा रहा है। और वॉल्यूम में आप देख सकते हो कोई यहाँ पर भी वॉल्यूम अच्छी थी, डाउन साइड में कुछ ऐसी बड़ी कैंडल बनी, लेकिन वॉल्यूम का ऐसा कुछ नेगेटिव अभी तक नहीं आया, पॉजिटिव भी नहीं आया। अभी इसमें होता कि बहुत वॉल्यूम आ गई या नेक्स्ट कैंडल में बहुत वॉल्यूम आ जाए तो पॉजिटिव और हो जाएगा। अभी के लिए कोई नेगेटिव नहीं है इसके अंदर, बहुत अच्छा रिटेस्ट है, सेटअप बहुत अच्छा बना, जो रेंज बनी थी, जो पैटर्न बना था उसको रेस्पेक्ट किया, तो इसका मतलब ये पॉजिटिव है। जब हमारे लेवल्स को रेस्पेक्ट कर रहा है इट मींस वो पॉजिटिव है। आप देख सकते हो मेरा स्टॉप लॉस क्या था, मतलब आई थिंक स्क्रीन तो शेड है ना, हाँ ठीक है, तो ये देख सकते हो ये मेरा था अलर्ट नाइन फाइव। मैंने कहा कि अगर ये इसके नीचे जा रहा है, देखो टच होते मैं नहीं है, टच होते एग्जिट कर दिया कि टच हुआ एग्जिट हो गया, ऐसा नहीं होता, लेकिन अगर इसके नीचे जा रहा है तो फिर वो बात ही नहीं बनी जो उसमें होनी चाहिए, जो मेरे को देखना था। वो देखो एकदम टच होके ऊपर गया है, कितना माइनर सा गैप रहता है। ऐसे गैप से खेलता हूँ मैं <laughs> काफी बार मेरे साथ होता है कि मैं अपने लेवल्स को मतलब जानबूझ के टेस्ट करवाता हूँ कि हाँ मैं देखता हूँ क्या करता है ये। महालाइफ निकल चुका हूँ, मैंने बाय किया था, आई थिंक सबको पोस्ट में देख सकते हो आप, मैंने बाय किया था, ये स्टॉप लॉस था, यहाँ बाय किया था, जैसे बाय किया उससे ही गिर गया, कुछ कर नहीं सकते, स्टॉप लॉस पे एग्जिट कर दिया, इस कैंडल में एग्जिट कर दिया, इस वाले में ट्वेंटी फाइव को चला, नीचे आया वापस, लेकिन इसने वो लेवल नहीं तोड़ा जिसको मैं देख रहा था कि एक सपोर्ट, तो नहीं तोड़ा, तो क्या आप हमको लिस्ट से हटाएंगे? नहीं, स्टॉप लॉस हिट हुआ इज ओके, लेकिन अभी एक्चुअल जो आपका लेवल था वो नहीं तोड़ा। तो जब वापस अगर इसको ये दोबारा एक जो सेकंड अटेम्प्ट में आएगा तो वो मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। वॉल्यूम बता रही है कि हाँ कोई कोई बाय कर रहा है, मेरे को निकाल दिया, लेकिन फिर से हम इसको पकड़ेंगे। और अगर वो अच्छे से बाय करने वाला ये बंदा है तो वो ऐसे पाँच दस पर, दो परसेंट के लिए नहीं लेगा, एटलीस्ट ये लेवल फोर थर्टी, फोर फोर्टी के पास जाएगा। मैं ड्रॉ भी कर देता हूँ अभी के अभी, याद रहेगा, ठीक है। ये फोर फोर्टी लेवल हो गया अप्रोक्स, क्योंकि ये भी बनता है ऐसे, तो ये भी बनती है रेजिस्टेंस, ये भी बनती है, ये भी बनती है, पता नहीं कहाँ तक जाएगा, लेकिन एक अच्छा लेवल जो दिख रहा है फोर फोर्टी। अगर इसको मैं फिबोनाची लगा दूं तो देखो उसमें से कुछ ना कुछ लेवल भी निकल आएगा, फोर फोर्टी फाइव हाफ, ठीक है। तो इस तरह से हमारे बाउंसेस आ सकते हैं।
इसके लिए देखो ये अब रेसिस्टेंस के पास है, अब नया एंट्री नहीं कर, नहीं बताऊंगा, नहीं रिकमेंड करूंगा। क्यों? ये वाली भी और ये वाली भी दोनों पास में है, ऑलमोस्ट टूट जाती है, लेकिन मैं रिकमेंड अभी नहीं करूंगा। लिस्ट में है बट आप इसको मत देखो, छोड़ दो अभी के लिए। कोई रिटे-, कोई, अ, रिट्रेसमेंट आता है फिर देख लो, अभी रिट्रेसमेंट भी नहीं है। जैसे ये आया था यहाँ पर, अभी कुछ नहीं है, अभी मत करो, रेजिस्टेंस के पास है। जेंजार सिंपल सेटअप है, इतनी हैवी वॉल्यूम आने का रीजन क्या है पता नहीं, बहुत हैवी वॉल्यूम है, बाय करें हम फंस जाएंगे, क्योंकि कौन वो बायर है या सेलर है क्या पता, क्या कर रहा है क्या चल रहा है यहाँ पे नहीं पता। हम क्या करेंगे, वेट, वेट क्या करेंगे, ये लेवल दिख रहा है, ये लेवल टच, ये लेवल टच, वन टू थ्री फोर, इसके ऊपर ब्रेक करेगा तो करेंगे। क्या मैंने ये कब, अ, ड्रॉ किया था, क्या आप बनने के बाद ड्रॉ किया? नहीं, जब ये शायद ये कैंडल या कोई कैंडल या पता नहीं कौन सी कैंडल पहले ही ड्रॉ करके रखा था कि इस वक्त टूटेगा, कभी टूटा नहीं टूटा तो बैठे हैं, अभी टूटेगा तो बाय, नहीं करेगा तो, तो फिर हम बचे हुए हैं, अच्छी बात है, ठीक है। सुप्रीम इंडस्ट्री देख सकते हो आप, सुप्रीम इंडस्ट्री में ऑल टाइम हाई ब्रेक करके वॉल्यूम बड़ी अच्छी लग रही है मुझे। इसमें वॉल्यूम जो यहाँ पे आ रही है ना, ऑल टाइम हाई और ऊपर जा रहा है, ये मेरे को पॉजिटिव पॉजिटिव दिख रहा है, लेकिन मैं बाय नहीं किया ये, लेकिन ये रिजेक्शन भी आ रही है, मतलब बाय के लिए मेरे को ऐसा कुछ, अ, हो सकता है ना, टाइमिंग और मेरी, मेरी टाइमिंग बाय की टाइमिंग और ये मेरे सामने नहीं आया जैसे भी, तो वॉल्यूम बड़ी अच्छी है। मुझे ये, ये मैंने एज अ ऑब्जर्वर करना है इसको, मुझे ये एज अ मुझे सीखना है कि इसमें बड़ी बड़ी कैंडल बड़ी बड़ी वॉल्यूम आ रही है और किस तरह का बिहेव करता है, ये देखना है। ऑल टाइम हाई के पास अच्छा सेटअप है, अगर ये अच्छी कैंडल बना देता है तो ये आपका स्टॉप लॉस होकर बाय कर सकते हो। लेकिन ये मैंने क्या रखा है, इसको देख रहा हूँ आराम से कुछ समझने के लिए। ये कैंडल्स आई, फिर ये आया, जिस तरह की वॉल्यूम्स आ रही है और कैंडल आ रही है ना, तो उनको थोड़ा समझेंगे, मतलब रीड पढ़ेंगे, ठीक है। फिर फैट, फैट बैंक मैं आपको बता ही चुका हूँ। एक किसी ने पूछा था अभी, अ, फार्मा, तो फार्मा एक बार मैं देख लेते हैं, फिर हम यहाँ पर क्लोज भी कर देंगे इसको। फार्मा देखो कुछ नहीं है इसमें, है कुछ, कुछ भी नहीं है। आपको यहाँ पे दिख रहा है सपोर्ट, सपोर्ट पे हम बाय नहीं करते, हम तो रिवर्सल पे बाय करते हैं ना, सपोर्ट पे है, रिवर्सल तो आया ही नहीं। अगर यहाँ सपोर्ट पे टच होकर एक बड़ी कैंडल बनती तो मैं बोलता चलो एक बार देखते हैं इसके स्टॉक्स, अभी देखने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन क्या सिर्फ हम सेक्टर के इंडेक्स को देखकर हम सब कुछ नेग्लेक्ट कर देते हैं? नहीं, ठीक है। इसको अब हटा देता हूँ क्योंकि दिख गया कि ऊपर तक जा रहा है, तो ये लेवल को रेस्पेक्ट कर रहा है नहीं। तो हम क्या करते हैं, इसी तरह से हमने जायडस लिया क्योंकि जायडस में लॉजिक लग रहा है सब कुछ, तो हमने उसको रखा लिस्ट में। ग्रेन्यूल्स को रखा था लेकिन बाय नहीं है। यहाँ पर अगर ये रुक कर ऊपर जा।
हटाया इसको, इतने अच्छे सपोर्ट। अरे चार्ट कहाँ गया, आ गया। तो सपोर्ट के ऊपर है, देखो प्रॉपर उस लेवल को ऊपर है जो कि हमें चाहिए, लेकिन बाय करेंगे नहीं, ये तो नेगेटिव है। मुझे तो ये रेंज जो दिख रही है ना, ये मेरे को तो नेगेटिव लग रही है, ये तो पॉजिटिव नहीं आता, मैं इसको लिस्ट में भी नहीं रख रहा हूँ, ठीक है। ये मेरे को ये नेगेटिव है, ये जो चीज है ना, आपको पता नहीं कैसे, मेरे को नहीं, आपको समझा नहीं पाऊंगा ये कैसे, ये बियरिश लग रही है मेरे को देख के, बियरिश, ठीक है। अभी हम इसको रख देते हैं यहाँ पर, देखो लाइन ड्रॉ करके एक, और ये मैं आज अब आपके सामने ड्रॉ कर रहा हूँ, रिकॉर्ड भी हो रहा है। ये मेरे को बेरिश लग रही है, तो ये नहीं टूटेगा, नहीं लेंगे। अब देखना यहाँ से भी नीचे भी जा सकता है, वो देखेंगे अब हम, मैं पोस्ट करूंगा बिल्कुल अगर ये कुछ होता है। बाकी किसी में कुछ नहीं है, सिप्ला में देख लो कुछ नहीं है, सन फार्मा कुछ नहीं है बाय के लिए। अबोट में कर सकते हो, लेकिन पूरा देखो जैसे हमने क्या किया, पीएफसी क्यों लिया, क्योंकि सेक्टर भी रिकमेंड कर रहा था, पीएससी भी चल रहा था, कहीं ना कहीं अच्छा है, पूरा सेक्टर बेकार है तो अबोट में आके भी क्यों फंसना, ठीक है। इसमें कुछ नहीं है, कुछ नहीं है, बायोकॉन कुछ नहीं है बाय, ठीक है। इसमें लुपिन में कुछ नहीं है, इसमें फाइजर में कुछ नहीं है, औरबिंदो में कर सकते हो, लेकिन फिर से अगेन वही वाली बात के ऑल टाइम हायर हाई नहीं बनाया, ये रेसिस्टेंस पास में है बिल्कुल, 500 बोल दो सीधा, तो फंसने वाली चीज, ठीक है। तो आप अगर पूरा सेक्टर, तो ये देखो, ये तो मेजर लेवल इसने ब्रेक कर दिया, तो कुछ है ही नहीं। कितना बड़ा सेक्टर है और एक भी सेक्टर, एक भी स्टॉक ऐसा नहीं है जो कि मैं आज इसको कहूँ अरे वाह ये तो रखना चाहिए। ग्लेनमार्क कुछ नहीं है, देखो इसका वेट क्या था, इसी को रेजिस्टेंस बना के नीचे आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं नहीं है, कुछ नहीं है। वेलकम कल तक सही था, अच्छा दो दिन पहले सही था, दो दिन में नेगेटिव हो गया, ठीक है। इसमें कुछ नहीं है, इंडो में कुछ नहीं है, खत्म, बस। तो सेक्टर छोड़ दो, बस यही है। एक ही स्टॉक अच्छा है तो उसको क्या है देखना, छोड़ दो। तो हमारे सारे स्टॉक्स हमने जो कवर करने थे, पूरी ब्लू लिस्ट मैंने आपके सामने कवर कर दिया है। ये मैं आपको आ, वो भी कर दूंगा, इसका रीजन भी बता दिया है। ऐसे बाय सेल नहीं करना, एक एक स्टॉक दो दो स्टॉक देख के करने हैं, ऐसे कुछ बाय नहीं करना। मैंने पूरी लिस्ट आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब जब मैंने इतना एक्सप्लेन करने के बाद उस स्टॉक को लिया है, जिसको छोड़ा है, तो उसका कुछ ना कुछ तो रीजन होगा। तो ऐसा समझ के आप क्या कर सकते हो, अपना भी टाइम बचा सकते हो मेरे साथ। कुछ नहीं है इसमें, क्या है, क्या है इसमें बाय, कुछ नहीं है। राजेश एक्सपोर्ट में देखो कुछ भी नहीं है। संदीप जी, अगर मैं इसको वीकली पे चला जाता हूँ तो वीकली पे कुछ हो सकता है, लेकिन आप क्या करोगे, देखो सब ट्रेंड ये सब देखे हुए हैं मैंने, ये लाइन वाइन ड्रॉ करके सब रखे हैं कि हाँ देखो सपोर्ट से ऊपर जा रहा है, लेकिन बाय कभी नहीं किया इनको, ठीक है। क्यों नहीं किया, क्योंकि आप देख सकते हो इनमें रेंज है, शेकआउट्स हैं, ये सब है, फंसने से अच्छा है कि किसी में अच्छे में अच्छे में स्टॉप लॉस हिट कराओगे ना, आपके माइंड पे साइकोलॉजी पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। इसमें बाय करके और मैंने स्टॉप लॉस हिट करा लिया ना, तो मन में है ना दो दिन तक ही रहेगा यार वो क्यों लिया मैंने। तो अभी शायद आप उस स्टेज पे नहीं हो, लेकिन हम, मैं तो हूँ कि जब मैं कोई गलती करता हूँ तो मेरे को याद रहती है कि अरे ये नहीं करनी चाहिए थी, टाइम पास खामा खा, तो इस वजह से वो नहीं करते, तो वो करता ही नहीं हूँ मैं, उसमें जाता ही नहीं। अब इसमें ले लूँ, चलो सपोर्ट पे है, ये देखो ऐसा सपोर्ट है, ये है वो है, सपोर्ट ऊपर छोड़ो, ट्रेंड भी तो होना चाहिए। सबसे पहली चीज तो हम क्या देखते हैं, ट्रेंड। दूसरी क्या देखते हैं, कैंडल्स। ट्रेंड है नहीं है, कैंडल्स है नहीं है, मतलब शॉर्ट टर्म में ट्रेंड है नहीं, कोई कैंडल है नहीं है, तो वो बात ही खत्म, मेरे हट गया मेरे लिस्ट से कि ट्रेंड कैंडल होगी, उसके बाद मैं देखूंगा सपोर्ट रेजिस्टेंस, उसके बाद मैं देखूंगा कि कहाँ पे मैं बाय कर सकता हूँ, कहाँ एंट्री और कहाँ एग्जिट, स्टॉप लॉस वो देखूंगा। वो तो वहां तक तो बात ही नहीं पहुंची, ठीक है ना, तो छोड़ दो उसको ऊपर। अब यही है इसमें, कल को जैसे यहाँ पे मैंने छोड़ दिया कि अरे छोड़ना सपोर्ट पे है, छोड़ दिया, लेकिन यहाँ से कितना ऊपर चला गया, चालीस पचास परसेंट लो, मैं यहाँ तक ही मान लेता हूँ साठ परसेंट ऊपर चला गया। दुख होगा, दुख छोड़ दो, अब आपको स्टेज पे आ जाना चाहिए। अब आप इतने टाइम हो गया आपको, एक साल से भी ऊपर हो गया, तो अब उस चीज पे आ जाओ कि ट्रेडिंग में कोई सपोर्ट या फिर कुछ छूट गया या फिर कुछ बहुत चल गया या फिर मैंने कहा ऊपर हाई पे नहीं पकड़ूंगा या मैंने बॉटम पकड़ लिया, कुछ नहीं होता, ये सब छोड़ दो, छोड़ना सीखो, ठीक है। कोई क्वेश्चन किसी को? आई थिंक सब अनम्यूट है, दो मिनट और लूंगा, अगर किसी को पूछना है तो कुछ पूछ सकता है, नहीं तो हम यहाँ पे इसको क्लोज कर देंगे। ठीक है, तो इसको हम यहाँ पे क्लोज कर देते हैं।